दोस्तों, IND ACADEMY में आप लोगों का स्वागत है। आज इस वीडियो के माध्यम से कंप्यूटर कोर्स को, यानी मैं ये कहना चाहता हूं कि संपूर्ण कंप्यूटर सार अब आपके द्वार, एक ही वीडियो के माध्यम से, हो सकता है वीडियो लेंदी बन जाए, लेकिन एक ही वीडियो के माध्यम से आपको पूरा कंप्यूटर कवर करा दिया जाएगा, जहां से प्रत्येक वर्ष अगर आप पीएससी का पेपर भी देखें तो प्रत्येक वर्ष कम से कम सात से आठ क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो बारह से पंद्रह नंबर आपके यहाँ से कंप्लीट कवर कराए जाएंगे, जिसमें आपका चाहे वो एंटीवायरस से क्वेश्चन हो, malware, शेयरवेयर, फर्मवेयर क्या होते हैं, ग्रुपवेयर क्या होते हैं, इनको भी डिफरेंस बताया गया है, कहाँ कहाँ इनका यूज होता है ये भी बताया गया है। और इसी को लेते हुए पूरा Internet जो पोर्शन आपका मेन पोर्शन जो आपका कंप्यूटर का, लोगों को तो यही नहीं पता कि कंप्यूटर कोर्स में मध्य प्रदेश में है क्या। सिलेबस पढ़िए भैया पहले, ठीक है। आप लोगों को डिवाइस पढ़ते रहते हैं, ठीक है, डिवाइस एक उसमें संक्षिप्त लिखा हुआ है कि कंप्यूटर की थोड़ी सा बेसिक चाहिए, लेकिन मेन कंप्यूटर आपका जो Internet वाला पोर्शन होता है, सॉफ्टवेयर वाला पोर्शन होता है, वहां से आता है। वेब ब्राउजर क्या होता है, वेब SEARCHENGINE क्या होते हैं, इन सबसे क्वेश्चन आपको उठ के आता है। तो पहले पोर्शन से लेके आपको अंत तक पूरा वीडियो देखना है। अगर जिसने भी पूरा वीडियो देखा, मैं दावे के साथ कह सकता हूं उसका एक नंबर गलत नहीं होगा। यहां तक कि पिछले जो भी वीडियो क्वेश्चन पीएससी में कवर कराए गए उनको भी यहाँ सम्मिलित किया गया है। अगर आप पूरा पेपर देखेंगे तो आपको समझ में आ जाएगा कि हाँ, यहाँ से एक भी क्वेश्चन सर से बाहर नहीं गए। मेरे खुद के नोट्स हैं जो मैं क्लास में प्रोवाइड करा रहा हूँ, तो सोचा कि जो आप लोग इतने दूर बैठे हैं आप लोगों तक भी इस, ये चीज़ पहुंच पाए, कम समय में बेहतर तैयारी आप लोग कर सकें, इसलिए मैंने एक टैगलाइन भी डाली है कि संपूर्ण सम्पूर्ण कंप्यूटर सार अब आपके द्वार। चलिए आगे बात करते हैं। देखिए इस तरह से मैंने पूरा कंप्लीट करवाया है। कंप्यूटर परिचय, इतिहास, पीढ़ियां, इनपुट आउटपुट, कंप्यूटर की मेमोरी, सॉफ्टवेयर। तो कंप्यूटर की मेमोरी तक तो हो गया बेस इसका, सॉफ्टवेयर, डाटा संरक्षण, कंप्यूटर नेटवर्क, Internet शब्दावली, और यहां से आपका इंपॉर्टेंट पोर्शन शुरू हो जाएगा। देर न करते हुए शुरुआत करते हैं। चलिए मैं सीधे आपको जूम करते हुए दिखाते चलता हूं। यहां से क्वेश्चन हर साल आता है और मेरे कुछ भाई बहन यहां से क्वेश्चन को गलत करते ही करते हैं। कंप्यूटर एक परिचय, सबसे पहले मैं शुरुआत करता हूं। कंप्यूटर को हिंदी में क्या कहते हैं? संगणक के रूप में भी जाना जाता है। <clears throat> आपको कुछ नहीं करना है, सिर्फ आपको सुनते जाना है और समझते जाना है, आप सब याद कर लेंगे। कितना शॉर्ट और संक्षिप्त करवाया है ये आप समझ सकते हैं, और जितना आता है सिर्फ उतना ही आपको कराया है। ज्ञान लेना है तो किताबें बहुत हैं, सिलेक्शन लेना है तो सिर्फ यही नोट्स बहुत हैं। कंप्यूटर संगणक की अगर बात करें, स्वचालित एक इलेक्ट्रॉनिक्स मशीन है। यहाँ पे दो शब्द आते हैं, एक आता है डाटा और एक होता है सूचना। तो डाटा किसे कहते हैं? तथ्यों का अव्यवस्थित संकलन। ठीक है, मेरे पास बहुत डाटा है, लेकिन क्या होता है, बहुत चार जगह रखा हुआ है, ठीक है, वो हमारे पास व्यवस्थित नहीं है। तो डाटा तो है मेरे पास, लेकिन कैसा है, अव्यवस्थित है। सूचना, हम आपको सूचना दे रहे हैं लेकिन व्यवस्थित तरीके से दे रहे हैं, तो डाटा का व्यवस्थित संकलन। हम आपको डाटा प्रोवाइड नहीं करते, हम आपको सूचना प्रोवाइड कराते हैं। सूचना किसकी होती है? डाटाओं का, जो हमें चार जगह से डाटा मिला था उसको हमने व्यवस्थित किया, संकलित किया और वो आप तक पहुंचाई, वो होती है सूचना।
तो इन दोनों में डिफरेंस सबसे पहले आप समझ लीजिए। प्रोग्राम कंप्यूटर को दिए जाने वाले अनुदेशों का समूह कहलाता है प्रोग्राम। चलिए 2 दिसंबर की बात करते हैं, कंप्यूटर साक्षरता दिवस के रूप में मनाया जाता है। सब कुछ फैक्ट लिखा है, आपको कहीं दिमाग नहीं लगाना है। भारत का कंप्यूटर का प्रथम प्रयोग बेंगलुरु में किया गया था उन्नीस सौ छियासी में, और भारत में पहला कंप्यूटर भारतीय सांख्यिकी संगठन उन्नीस सौ छप्पन कलकत्ता में किया गया। कंप्यूटर की पीढ़ियों की अगर बात करें, पीढ़ियां आगे आगे बढ़ेंगे, इससे पहले थोड़ी सा बेस समझ लीजिए। देखिए यहाँ पे एक चार्ट बना है, milli centi deci metre deca hecto kilo. अगर आप बचपन से इस ट्रिक को पढ़ते आएंगे उसी चार्ट का यूज, उसी ट्रिक का यूज किया गया है। चलिए मैं बात करता हूं मिली। सबसे पहले आप बात करते हैं, देखिए यहां से इस ट्रिक का शुरू किया और किलो तक अपन गए, तो ये ट्रिक आपको याद रही होगी कि मिली सेंटी डेसी मीटर, जैसे अपन बोला डेका हेक्टो किलो। पॉजिटिव में जाते हैं तो क्या कहते हैं, टेन टू की पावर सिक्स पे अपन पॉजिटिव पे गए और नेगेटिव में गए तो ये अंतर आता है। फिर अपन गीगा पे जाते हैं, गीगा आपसे प्लस में पूछता है और वही नैनो आपसे माइनस में पूछता है। टेरा आपको प्लस में ले जाता है और पिको आपको माइनस में ले जाता है। तो ये डिफरेंस आप चार्ट से एक बार समझ लीजिएगा, आपको पूरा याद आ जाएगा और यहीं से क्वेश्चन उठ के आता है। इसके बाद बात करते हैं कि सबसे छोटी इकाई क्या होती है, बिट होती है, उससे ऊपर निबल आती है, चार बिट से मिलकर एक निबल बनता है, आठ बिट से मिलकर एक बाइट का निर्माण होता है। किलो बाइट किसको कहते हैं, टू की पावर टेन। अब आप कहेंगे सर किलो लिखा है बाइट लिखा है तो, तो एक हजार हो जाना चाहिए, नहीं भैया, दो की पावर दस अगर अपन दो को दस बार मल्टीप्लाई करेंगे तो आपका ये आता है दस एक हजार चौबीस, दो दूनी चार दूनी आठ दूनी सोलह दूनी बत्तीस दूनी चौसठ दूनी एक सौ अट्ठाईस दूनी दो सौ छप्पन गुणे पाँच सौ बारह और गुणे एक हजार चौबीस। इसलिए एक किलो बाइट अपन कितना मानते हैं, एक हजार चौबीस बाइट। इसी तरह मेगाबाइट की अगर बात करें तो एक हजार चौबीस किलो बाइट, गीगाबाइट की बात करें तो एक हजार चौबीस मेगाबाइट, टेराबाइट की बात करें तो एक हजार चौबीस गीगाबाइट। अगर आपको ये सीक्वेंस याद है तो आप पूरा याद कर सकते हैं, किलो मेगा गीगा टेरा। चलिए तो ये तो था थोड़ी सा बेसिक आपको बता दिया गया। चलिए अब आगे शुरुआत करते हैं। यहाँ से क्वेश्चन गलत मत करना क्योंकि ये क्वेश्चन गलत होता है। यहाँ तक कि मैं कह रहा हूँ पीएससी व्यापम में क्वेश्चन गलत कर देते हैं आप लोग, तो ये आप एक बार चार्ट समझ लीजिएगा। चलिए आगे बात करते हैं, जैसा कि मैंने पीढ़ियों के बारे में उल्लेख लिखवाया, तो पीढ़ियां हार्डवेयर और सॉफ्टवेयर में आप ये चार्ट थोड़ी सा समझ लीजिए। ये फर्स्ट जनरेशन में किसका यूज किया, निर्वात ट्यूब का, यहाँ से क्वेश्चन आ जाता है। सिंपली मैंने लिखवाया था क्योंकि ये ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। दूसरे में ट्रांजिस्टर का, तीसरे में आईसी चिप का, फोर्थ में आपका माइक्रो प्रोसेसर का। इसके बाद बात करते हैं निम्न स्तरीय भाषा कौन कौन सी थी। निम्न स्तरीय भाषा फर्स्ट जनरेशन में, सेकंड में भी हल्की सी निम्न उच्च उच्च स्तरीय आ जाती है, लेकिन टाइम शेयरिंग की अगर बात करें तो थर्ड जनरेशन में आती है। और ग्राफिकल यूजर इंटरफेस का अपन यूज किसमें करते हैं, फोर्थ जनरेशन में यूज करते हैं। Internet जब यहाँ लैंग्वेज पढ़ेंगे तब आपको बता देंगे कि लिस्ट किस लैंग्वेज में गई है ना, लिस्ट प्रोसेसिंग जो अपन बोलते हैं वो कहाँ गई है, ओरेकल किस भाषा में आ जाएगी, जावा स्क्रिप्ट कौन सी जनरेशन की है, तो ये सब भाषाएं में जब अपन पढ़ेंगे तो वहां आपको बता दिया जाएगा। इसके बाद बात करते हैं मेमो, इसमें आप देखिए किसका एग्जाम्पल है, पंच कार्ड, चुंबकीय टेप, चुंबकीय क्षमता में भंडारण क्षमता और क्षमता में वृद्धि। और फोर्थ में अगर आप बात करें तो सेमीकंडक्टर।
और फिफ्थ में अगर बात करें तो ऑप्टिकल डिस्क का यूज किया। अब आप लोग कहेंगे सर आप बहुत तेज पढ़ रहे हैं, तो मैं आपसे कहूंगा कि अगर आपको, क्योंकि वीडियो में एक ही वीडियो में कवर करा रहा हूं तो आप लोगों को ये ना लगे कि लेंथी हो गया, तो हो सकता है तो आप थोड़ी सा मिनिमाइज वो जीरो पॉइंट सेवन फाइव पे अगर लगे तो आप देख सकते हैं। मैं कोशिश करूंगा कि धीरे ही बोलूं कि जिससे आपको सब यहीं कंप्लीट हो जाए। जो इम्पोर्टेंट पोर्शन है मैं उसको बहुत ही धीरे और टाइम लेके कवर कराऊंगा, जो सिर्फ पढ़ने की दृष्टि से है उसको मैं थोड़ी सा तेज कवर कराऊंगा, तो आप लोग इस चीज को समझ लीजिएगा, ठीक है। फिर से एक बार बता देता हूँ, first generation, second generation, third generation, fourth generation, fifth generation में कंप्यूटर अपन चल रहे हैं। फर्स्ट जनरेशन में निर्वात ट्यूब का यूज किया था, सेकंड में ट्रांजिस्टर का, थर्ड में आईसी चिप का, फोर्थ में माइक्रो प्रोसेसर का, फिफ्थ में अल्ट्रा लार्ज स्केल इंटीग्रेशन का, यूएलएसआई का, ठीक है। निम्न स्तरीय की भाषा यूज करी, उच्च स्तरीय सॉफ्टवेयर आ गया, टाइम शेयरिंग आ गई, ग्राफिकल यूजर इंटरफेस और Internet का आ गया, मेमोरी, टेप, पंच कार्ड, चुंबकीय टेप, चुंबकीय भंडारण क्षमता, क्षमता में वृद्धि, सेमीकंडक्टर और ऑप्टिकल डिस्क का यूज किया है। चलिए बात करते हैं जहां से सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आते हैं, इनपुट और आउटपुट। मैंने थ्योरी पूरी एक वीडियो से कवर कर दी है, तो आप लोगों को टेंशन नहीं लेना है, पूरी थ्योरी आपकी एक वीडियो में कवर है बिल्कुल। चलिए इनपुट और आउटपुट डिवाइस की बात करते हैं। इनपुट और आउटपुट डिवाइस क्या कहता है? इनपुट डिवाइस कौन कौन सी होती हैं? ह्यूमन डाटा सोर्स के द्वारा और सोर्स डाटा एंट्री डिवाइस, दो प्रकार से होती हैं, ह्यूमन के द्वारा और सोर्स के द्वारा। इसके बाद बात करते हैं हार्ड कॉपी आउटपुट और सॉफ्ट कॉपी आउटपुट, ये आपकी आउटपुट डिवाइस होती हैं। इनपुट डिवाइस में चलते हैं थोड़ी सा आगे। इनपुट डिवाइस में सबसे सबसे इंपॉर्टेंट होता है आपका कीबोर्ड। कौन कौन सी होती है? कीबोर्ड होता है, फिर आपका आता है पॉइंटिंग डिवाइस जो होती है, और पिक डिवाइस। पिक डिवाइस आपकी कहलाती है जो अपन जिससे डायरेक्टली पिक कर दें। चलिए सोर्स डाटा में जैसा आप पढ़ पा रहे हो, auto input device, source data जो एंट्री डिवाइस इनपुट में पढ़ रहे हैं अभी अपन, अभी आउटपुट नहीं है, ये सिर्फ इनपुट डिवाइस है। Source data entry, video output, optical input. Keyboard की बात करें तो कीबोर्ड तो एक डिवाइस है, लेकिन पॉइंटिंग डिवाइस में तीन डिवाइस आ जाती हैं। चलिए पहले पॉइंटिंग डिवाइस अब हम आपको बताते हैं, फिर आउटपुट डिवाइस बताते हैं। इसमें आपका माउस आ जाएगा, ट्रैक बॉल आ जाएगा और जॉयस्टिक आ जाएगा, ये याद रखना। तो ये सब आपकी क्या है? इनपुट डिवाइस है। इनपुट डिवाइस क्या होती हैं? जिनसे अपन इनपुट देते हैं। आउटपुट डिवाइस जो अपन को हार्ड कॉपी के रूप में या स्क्रीन के रूप में मिलता है। चलिए पिक डिवाइस की अगर बात करें तो लाइट पेन और टच स्क्रीन। टच स्क्रीन आपका आउटपुट इनपुट देता है, तो टच स्क्रीन से आपने स्क्रीन दिया, टच किया तो कुछ आपको मिला, तो आपने इनपुट दिया, और लाइट पेन। तो ये तो हो गई आपकी पिक डिवाइस और ये हो गई पॉइंटिंग एंड ड्रॉ डिवाइस। इसके बाद बात करते हैं source data entry device, audio audio input device, video input device और ऑप्टिकल इनपुट डिवाइस। ऑडियो की अगर बात करें तो आपका माइक्रोफोन ऑडियो में आ जाता है, सबसे इंपॉर्टेंट, ठीक है। और इसके बाद आपका वीडियो इनपुट डिवाइस की बात करें तो वीडियो कैमरा और डिजिटल कैमरा, वीडियो कैमरा और डिजिटल कैमरा। इसके बाद बात करते हैं आउटपुट की और ऑप्टिकल की। तो ऑप्टिकल में सबसे इंपॉर्टेंट आपके आ जाएंगे O M R, M I C R, M I C R, O M R, O C R, scanner, ये सबसे इंपॉर्टेंट चीजें आपकी आ रही हैं। Bar code reader, bar code reader. चलिए O M R, M I C R, O C R, scanner और बार कोड रीडर। अब आप कहेंगे सर आविष्कारक, तो आविष्कारक और आपके जो फुल फॉर्म है इनको मैं एक अलग वीडियो के माध्यम से कवर करा दूंगा, क्योंकि वो क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट आता है। तो इससे तो पूरा आपका कोर्स कंप्लीट करा दूंगा और आविष्कारक और जो भी फुल नाम है, फुल नेम को मैं एक अलग वीडियो के माध्यम से कवर करा दूंगा। फिर से समझ लीजिए, ऑप्टिकल जो डिवाइस होती है वो आपकी ओ एम आर होती है, एम आई सी आर है, ओ सी आर है, स्कैनर है और बार कोड रीडर है। ये इतनी डिवाइस है जिनके बारे में आपको याद रखना है। इसके बाद बात करते हैं आपकी आउटपुट डिवाइस की। आउटपुट डिवाइस आपकी कौन कौन सी होती हैं? हार्ड कॉपी डिवाइस भी आउटपुट डिवाइस कहलाती हैं और सॉफ्ट कॉपी डिवाइस भी। हार्ड कॉपी में जैसे आपको पता है कि प्रिंटर होता है सबसे इंपॉर्टेंट, और एक होता है प्लॉटर। प्लॉटर जो अपन क्या कहते हैं <clears throat> ग्राफिक्स ग्राफिक्स के लिए यूज करते हैं, ठीक है। प्रिंटर किसको कहते हैं? इंपैक्ट प्रिंटर और नॉन इंपैक्ट। इंपैक्ट में मतलब क्या होता है? जिसपे हम दबाव डालें, प्रेशर डालें, यानी डॉट मैट्रिक्स, यही मैं कवर करा देता हूं, डॉट मैट्रिक्स, ठीक है, जो अपना इंपैक्ट प्रिंटर कहलाता है। नॉन इंपैक्ट जो अपन इंक जेट वाला यूज करते हैं और अपना लेजर प्रिंटर यूज करते हैं, ये नॉन इंपैक्ट के प्रिंटर कहलाते हैं। इतना आपको याद रखना है। इंपैक्ट प्रिंटर आपको बता दिया हमने कौन कौन से होते हैं, डॉट मैट्रिक्स होता है, ठीक है, और नॉन इंपैक्ट आपको बता दिया कौन कौन से होते हैं, थर्मल होता है, इंक जेट होता है और आपका लेजर होता है। इसके बाद प्लॉटर, आपको सिर्फ याद रखना कि प्लॉटर एक आउटपुट डिवाइस है। हेड अपन बात करते हैं ऑडियो आउटपुट में, तो ऑडियो जैसे हमने बताया इनपुट क्या है, माइक्रोफोन है, तो हेडफोन क्या है आपका, ऑडियो डिवाइस है, यानी आउटपुट डिवाइस है, और स्पीकर, ये दोनों आपको बिल्कुल दिमाग में उतार लेनी है कौन कौन सी है। इसके बाद बात करते हैं वीडियो में, तो वीडियो में सबसे इंपॉर्टेंट होता है आपका मॉनिटर, और मॉनिटर अपन किस किस रूप में देख सकते हैं, एक तो सीआरटी कैथोड रे ट्यूब के रूप में, एलसीडी, एलईडी, तो ये सब फुल फॉर्म आपको अलग से कवर, पूरे कवर कराए जाएंगे, ठीक है। तो इस तरह से आपका printer, plotter, headphone, speaker, monitor, ये सब आपके क्या है, आउटपुट डिवाइस। तो एक टॉपिक आपका ये कवर हो गया, एक टॉपिक आपका पीडीओ से हो गया और बेसिक आपको थोड़ी बहुत बता दिया था। तीसरे टॉपिक की बात करते हैं। देखिए अब आप कहेंगे सर आप बहुत तेज चल रहे हैं, मैं तेज नहीं चल रहा हूं भाई मेरे, संक्षिप्त करते हुए जो क्वेश्चन सिर्फ पूछा जाता है उस पर फोकस कर रहा हूं, ठीक है। तो बिल्कुल दिमाग मत लगाइए और बस इसको आप रटते जाइए। अगर आपको नहीं समझ में आ रहा है तो आप यहां से समझ लीजिए, फिर से रोक लीजिए, इसको एक बार सुन लीजिए, फिर जैसे मैंने ह्यूमन डाटा एंट्री कराई तो आप यहां समझ लीजिए, कीबोर्ड है, पॉइंटिंग डिवाइस कौन कौन सी बताई, माउस बताई, जॉयस्टिक बताई, तो ये आपको समझना है। आउटपुट डिवाइस कौन कौन सी बताई है ना, वो सॉरी ऑडियो इनपुट डिवाइस कौन कौन सी बताई, तो आपका माइक्रोफोन बताया आपको, वीडियो में कौन कौन सी बताई, ऑप्टिकल जरूर याद रखना, ओएमआर, ऑप्टिकल मार्क, ठीक है, एमआईसीआर और बारकोड रीडर, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। चलिए आगे बात करते हैं, मेमोरी की बात करते हैं। मेमोरी सबसे इंपॉर्टेंट है, थोड़ी सा आपको ये समझना पड़ेगा।
क्यों समझना है अभी हम आपको पूरा विस्तृत बताते हैं। मेमोरी कितने प्रकार की होती हैं? दो प्रकार की होती हैं। कौन कौन सी? प्राथमिक मेमोरी और द्वितीयक मेमोरी। अपन बात कर रहे हैं प्राथमिक मेमोरी की। किसकी बात कर रहे हैं? प्राथमिक मेमोरी की। प्राथमिक मेमोरी वह मेमोरी जो सीधे सीपीयू से संपर्क में रहती है, ठीक है, कंप्यूटर से जुड़ा रहता है, प्राथमिक मेमोरी कहलाती है। इसको अपन स्थायी मेमोरी। अब देखिए <clears throat> कंफ्यूजन यहाँ पे ये होता है, एक होता है वॉलेटाइल और एक होता है नॉन वॉलेटाइल। भैया कोई चीज स्थायी है तो उसको अपन क्या बोलेंगे? वो वॉलेटाइल है क्या? नहीं सर, वो मूव नहीं कर रही है, स्थायी है, तो उसको अपन क्या बोल देंगे? नॉन वॉलेटाइल। और वॉलेटाइल मतलब होता है कि जो मूव कर रही है यानी अस्थायी है। तो इस तरह से थोड़ी सा आपने कहना वॉलेटिल है ना, वॉलेटिलिटी जिसे अपन बोलते हैं कि मूव करना और नहीं करना, तो इस तरह से। तो प्राथमिक मेमोरी कौन कौन सी हुई? स्थायी मेमोरी और अस्थायी मेमोरी दोनों ही प्राथमिक मेमोरी कही जाती हैं। अब बात करते हैं नॉन वॉलेटाइल मेमोरी कौन कौन सी होती है और volatile memory. Non volatile memory का मतलब क्या हुआ? नॉन वॉलेटाइल यानी स्थायी मेमोरी, वह मेमोरी जिसमें अगर अपन सप्लाई बंद भी कर दें तो भी डाटा बना रहता है, ठीक है। तो ये कौन सी हुई? रोम। इसका नाम से ही समझ में आ रहा आपको, read only memory, read only memory. तो कौन सी हुई? देखिए अब आप क्वेश्चन कहेंगे सर ये प्राइमरी मेमोरी की सेकेंडरी है, दोनों ही प्राइमरी, रैम और रोम दोनों ही प्राइमरी मेमोरी है, बिल्कुल दिमाग में बैठा लेना। लेकिन प्राइमरी मेमोरी में स्थायी मेमोरी किसे कहते हैं? रोम को कहते हैं, और अस्थायी किसे कहते हैं? रैम को कहते हैं। अब इसको स्थायी क्यों कहते हैं? क्योंकि इसके नाम से ही आपको समझ में आ रहा है रीड ओनली मेमोरी। चलिए आगे बात करते हैं। अब इनके ये टर्म्स हैं ROM, P ROM, E P ROM, double E P ROM. ये अभी हम आपको आगे समझाते हैं कि मैंने कैसे इसको समझाया है। अभी सिर्फ आप यहाँ पे थोड़ी सा चार्ट समझ लीजिए, उसके बाद मैं आपसे बात करता हूँ। अस्थायी मेमोरी में हमने आपको बताया रैम। रैम दो प्रकार की होती है, कौन कौन सी? एक होती है स्टैटिक और एक होती है डायनेमिक। तो फिर से बता रहा हूं, दोनों ही मेमोरी आपकी कैसी हैं? प्राथमिक मेमोरी है रैम और रोम, लेकिन रोम आपकी केवल स्थायी है और रैम आपकी अस्थायी मेमोरी है। चलिए सेकेंडरी मेमोरी की तरफ चलते हैं। सेकेंडरी मेमोरी की तरफ चलते हैं तो सेकेंडरी मेमोरी और सहायक मेमोरी इसको बोला जाता है। अब इसको सहायक मेमोरी बोला जाता है, क्या मतलब है? सहायक मेमोरी का मतलब ये हुआ कि जिसमें डाटा और सूचना को बड़ी मात्रा में संग्रहित करने के लिए प्रयोग किया जाता है, लेकिन ये कंप्यूटर से जुड़े नहीं होते। स्थायी मेमोरी भी इन्हें कहा जाता है। क्यों? क्योंकि भैया परमानेंट मेमोरी है ना, इसमें अपन ने जो स्टोर कर दिया वो स्टोर रहेगा। क्रमानुसार मेमोरी, डायरेक्ट मेमोरी, दो प्रकार की होती है ये। जैसे अपन बैकअप डाटा स्टोर करने के लिए जिनका यूज करते हैं।
इसको अपन बोल सकते हैं कि सहायक मेमोरी एक प्रकार की कैसी मेमोरी होती है, नॉन वोलेटाइल, ठीक है, नॉन वोलेटाइल। कौन कौन सी हमने बताया, देखिए हो सकता है गले में थोड़ी सी दिक्कत आए तो आप लोग एडजस्ट कर लीजिए, क्योंकि अभी मैं क्लास लेकर ही उठा हूं तो इसलिए। क्रमानुसार मेमोरी, डायरेक्ट मेमोरी। क्रमानुसार मेमोरी को अपन बोलते हैं सिक्वेंशियल एक्सेस मेमोरी, और डायरेक्ट मेमोरी यानी डायरेक्ट एक्सेस मेमोरी। सिक्वेंशियल मतलब क्या होता है कि हम एक के बाद एक डाटा को रीड करें, यानी मेमोरी में डाटा अलग अलग स्थानों पर तो है, जैसे मेमोरी में यूनिट किसी भी लोकेशन पर संग्रहित डाटा को पढ़ने में या स्टोर करने में अपन यूज करते हैं। लेकिन इसमें सबसे बड़ी चीज यह है कि क्रमानुसार एक के बाद एक करके ही पढ़ा जाए, उसे अपन सिक्वेंशियली मेमोरी कहते हैं, जो अपन मैग्नेटिक टेप कहा जाता है। डायरेक्ट मेमोरी की बात करें कि अपन को कुछ भी पढ़ना हो, कहीं से भी पढ़ना हो, तो अपन डायरेक्ट मेमोरी का यूज करते हैं। डायरेक्ट मेमोरी में चुंबकीय डिस्क आती है, ऑप्टिकल डिस्क आता है और आपका इलेक्ट्रॉनिक्स स्टोरेज डिवाइस आती है। चुंबकीय डिस्क की अगर बात करें तो चुंबकीय डिस्क में कौन कौन सा एग्जाम्पल आ जाएगा? चुंबकीय डिस्क में आपका फ्लॉपी और हार्ड डिस्क कौन कौन सा आता है, मैं लिखते चल रहा हूं, फ्लॉपी और हार्ड डिस्क। और ऑप्टिकल डिस्क की अगर बात करें तो ऑप्टिकल डिस्क में आपका ब्लू रे आ जाएगा, सीडी रोम आ जाएगा, सीडी रोम आ जाएगा, है ना, सीडी ड्राइव आ जाएगा, ये सब डीवीडी इसमें ऑप्टिकल डिस्क में आपके आ जाते हैं। और इलेक्ट्रॉनिक्स डिवाइस आपकी सबसे इंपॉर्टेंट याद रखना, पेन ड्राइव, कौन सा, पेन ड्राइव और मेमोरी चिप, मेमोरी कार्ड जो होते हैं आपके इलेक्ट्रॉनिक्स स्टोरेज डिवाइस कहलाती हैं। <clears throat> चलिए आगे बात करते हैं इसका। हाँ, अब बात करते हैं, देखिए मैंने इनपुट और आउटपुट डिवाइस का इस तरह से चार्ट बनवाया था, वो चीज़ आपको पूरी बता दी। अगर आप लोगों को कोई चीज़ मिस हो रही हो, वहां पे नहीं लिख पा रहे हो, तो आप यहाँ से देख सकते हैं, मैंने दो दो बार इसको कवर करा दिया है। चलिए आगे बात करते हैं। अब हम आपको बात करते हैं, जैसा कि मैंने अभी बोला था आपको, जब हमने प्राइमरी मेमोरी आपको पढ़ाई थी, प्राइमरी मेमोरी में रोम कैसी मेमोरी है, स्थायी मेमोरी है, नॉन वॉलेटाइल मेमोरी है। देखिए यहाँ लिखा भी है, यही एक मैं जूम करके आपको पढ़ाता चल रहा हूँ कि यह एक स्थायी मेमोरी है जिसमें संग्रहित डाटा व सूचनाएं स्वयं नष्ट नहीं होती। ठीक है, पी रोम की बात करते हैं। पी रोम का मतलब क्या हुआ, प्रोग्रामेबल रीड ओनली मेमोरी, मतलब जिसमें अपन क्या कर रहे हैं, प्रोग्राम को रीड कर रहे हैं, जिसमें उन्हें उच्च वोल्टेज से फ्यूज कर वांछित सूचना रिकॉर्ड की जाती है। यानी अपन ने किससे इसको फ्यूज किया, उच्च वोल्टेज से। फिर टेक्नोलॉजी बढ़ी, हमने इरेज करना चालू किया, फिर प्रोग्राम को हमने रखा। यानी इस प्रकार के प्रोग्राम को, इसका फुल फॉर्म याद रखना, erasable programmable read only memory. इस प्रकार के रोम पर पराबैंगनी किरणों की सहायता से पुराने प्रोग्राम को हटाकर नया प्रोग्राम लिखा जाता है। इसके लिए अपन किसका यूज करते हैं, ईपी रोम में सर्किट निकालना पड़ता है। ठीक है, अपन ने यूज किया पराबैंगनी किरणों का, लेकिन इसमें भी अपन सर्किट निकाल रहे हैं।
चलो, तो यानी पी रोम में अपन ने प्रोग्रामेबल किया और प्रोग्रामेबल में अपन ने उच्च वोल्टेज दिया। इलेक्ट्रो ये इरेजेबल में अपन ने पराबैंगनी किरणें तो दी, लेकिन अपन ने सर्किट बोर्ड बाहर निकाला। तब इसके बाद इसकी टेक्नोलॉजी एक बढ़ी जिसे अपन बोलते हैं double E P ROM, electrically erasable program read only memory. इस तरह के रोम को सर्किट से निकाले बिना उच्च विद्युत विभव, हाई वोल्टेज की सहायता से पुराने प्रोग्राम को हटाकर नया प्रोग्राम लिखा जाता है। यानी इसमें से अपन सर्किट बोर्ड बाहर नहीं निकालते, लिखा भी है सर्किट को निकाले बिना, बिल्कुल याद रखना है, ठीक है। तो इस तरह से आपका मैंने पूरा पोर्शन कवर करा दिया। रोम है आपका, ई, ई, ई रोम है, ईपी रोम है, डबल ई पी रोम है, सबके फुल फॉर्म में लिखे हैं, तो एक बार आप देख लीजिए। ये मैंने आपको बता दिया सिक्वेंशियली एक्सेस और डायरेक्ट एक्सेस मेमोरी। देखिए मैंने अलग से कुछ नहीं बताया, पूरा क्लास आपको दे रहा हूं। यहाँ पे सॉफ्टवेयर की बात करते हैं, जैसा कि मैंने यहाँ पे पूरा कंप्लीट करा दिया तो एक पोर्शन आपका ये कंप्लीट हो जाता है। इसके बाद बात करते हैं सॉफ्टवेयर की। अगला टॉपिक आता है आपका सॉफ्टवेयर, और यहीं से आपके नंबर ये कहेंगे कि चालू हो जाते हैं। सॉफ्टवेयर में पहले डिफरेंस समझना जरूरी है। सबसे पहले तो आपको ये पता हो कि सॉफ्टवेयर क्या कहलाता है, ठीक है। तो सॉफ्टवेयर क्या कहलाता है? प्रोग्राम नियमों और क्रियाओं का समूह होता है जो कंप्यूटर सिस्टम के कार्यों को नियंत्रित करता है। अब मैं फुल फॉर्म आपको जैसे मैंने बोला है तो फुल फॉर्म कौन कौन से होंगे, सबके ही फुल फॉर्म होंगे, लेकिन जैसे डगलस एंजेलबर्ट ने माउस का आविष्कार किया, माइक्रो प्रोसेसर का आविष्कार किसने किया, असेंबली भाषा का किसने किया, ट्रांजिस्टर का किसने किया, लैपटॉप का किसने किया। तो ये मैं आपको एक अलग चार्ट के माध्यम से पूरा कवर करा दूंगा। बिल्कुल टेंशन नहीं लेना, आप लोग बस अपनी तैयारी रखिए। समय कम है मानता हूं, लेकिन अगर आप जितना पढ़ रहे हैं बेहतर पढ़ रहे हैं तो समय की कोई दिक्कत नहीं है। और इसी तरह क्लास में एक मैं टेस्ट, जो मेरी टेस्ट सीरीज चल रही है वो अलग है, और क्लास में मैं एक अलग टेस्ट कंडक्ट करा रहा हूं। जो भी टॉपिक चलता है उससे मैं 10 से 12 क्वेश्चन देता हूं, बहुत ही बेहतर क्वेश्चन है, और हो सकता है कि मैं लास्ट में 30 तारीख के बाद उनको एक सम्मिलित रूप से आपको कवर करा दूं। तो उस वीडियो को जरूर देखिएगा, क्योंकि उस वीडियो के माध्यम से मैं, मुझे ऐसा लग रहा है कि जिस तरह से वो टेस्ट मैं करवा रहा हूं वहां से आपके सीधे सीधे क्वेश्चन उठ के आ सकते हैं। चलिए बात करते हैं सॉफ्टवेयर की। सॉफ्टवेयर की अगर बात करें, तीन प्रकार के सॉफ्टवेयर अपन पढ़ते हैं। कौन कौन से होते हैं, तीन भागों में इनको बांटते हैं। सबसे पहला अपन देखते हैं कौन सा, सिस्टम सॉफ्टवेयर। सिस्टम सॉफ्टवेयर के अपन देखते हैं APPLICATIONSOFTWARE, और इसके बाद आता है आपका यूटिलिटी सॉफ्टवेयर। थोड़ी सा धीरे चलेंगे यहां से क्योंकि ये टॉपिक आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट है। सिस्टम सॉफ्टवेयर की अगर बात करें तो सिस्टम सॉफ्टवेयर क्या कहलाता है, सबसे पहले आपको ये पता होना चाहिए। देखिए भैया, यहां पे कौन होता है, यहां पे होता है हार्डवेयर। हम बिल्कुल समझाते हुए चल रहा है, आपको दिक्कत नहीं और यहाँ पे होता है आप ये उपयोग करता है, यानी आप और हम। जैसे आप देख पा रहे हैं, हम बता पा रहे हैं, तो आप और हम कहाँ पे हैं, इस तरफ है, और हार्डवेयर के बीच में सिस्टम सॉफ्टवेयर है। तो सिस्टम सॉफ्टवेयर के लिए बोला भी जाता है कि कंप्यूटर के मूलभूत कार्यों को संपन्न करने के लिए इसका यूज होता है। सिस्टम सॉफ्टवेयर नाम से समझना, सिस्टम के सॉफ्टवेयर जो मूलभूत कार्य कर सकें। जैसे अगर आप मान लीजिए, मैं और सिंपल भाषा में चलता हूं, मान लीजिए आप लैपटॉप खरीदने गए, दुकान में आपने पचास हजार रुपए दिए और सत्तर हजार रुपए का लैपटॉप खरीद के लाए। आपने बढ़िया उस पर तिलक लगाया, लड्डू बांटे, भैया आज हम बड़ी अच्छी चीज खरीद के लाए, बिल्कुल खुशी की बात है। लेकिन एक बात बताइए, वो आपसे दो घंटे और तीन घंटे का समय लेता है आपके लैपटॉप खरीदने के बाद? वो क्यों लेता है? सिस्टम के सॉफ्टवेयर को अपडेट करने के लिए या उसमें इंस्टॉल करने के लिए। अगर वो नहीं होंगे ना, जिस तरह से गाड़ी बिना पेट्रोल के नहीं चलती, उसी तरह से सॉफ्ट कंप्यूटर बिना सिस्टम सॉफ्टवेयर के नहीं चलते। समझ गए सर? तो ऑपरेटिंग सिस्टम अपने कौन कौन से कहलाते हैं? Windows, Linux, Unix, Android operating OS लिखा रहता है जैसे आप पढ़ते हैं, तो एंड्रॉइड यानी मोबाइल के लिए ऑपरेटिंग सिस्टम और एमएस डॉस भी। चलिए इसके बाद बात करते हैं, यानी इसमें हम और सिंपल भाषा में कह सकते हैं कि कंप्यूटर और उपयोगकर्ता के बीच मध्यस्थता का कार्य कौन करता है? सिस्टम सॉफ्टवेयर। जैसे उपयोगकर्ता और मोटरसाइकिल के बीच मध्यस्थता का कार्य कौन करता है? सर पेट्रोल। क्या ग्रीस नहीं करता क्या? बिल्कुल, मोबिल ऑयल जैसे अपन बोलते हैं, ऑयल डलवा लो गाड़ी में, नहीं तो ब्रेक खराब हो जाएंगे। हाँ, तो इसी तरह से विंडोज सेवन, अरे विंडो टेन डाल दो यार, विंडो एट डाल दो, अरे विस्टा बेकार है, नहीं डालना। तो इस तरह से जो आप बोलते हैं वो आप ऑपरेटिंग सिस्टम की बात बोलते हैं, ठीक है। एंड्रॉइड, मोबाइल में एंड्रॉइड आप कहते हैं, अरे कौन सा एंड्रॉइड है यार, Android operating system, M S DOS. चलिए आगे बात करते हैं एप्लीकन एप्लीकेशन। हाँ, इसमें थोड़ी सा और अपन बात करते हैं। इसको हमने दो पार्टों में बांटा। कैसे बांटा? ये तो हो गया ऑपरेटिंग सिस्टम की बात। इसके बाद इसमें होता है एक पोर्शन लैंग्वेज ट्रांसलेटर। क्या कंप्यूटर आप बोलते हो कंप्यूटर सुनो, तो क्या कंप्यूटर सुन लेता है क्या आपकी भाषा? बिल्कुल नहीं सर, कंप्यूटर आपकी भाषा और हमारी भाषा नहीं समझता है, ठीक है। तो कंप्यूटर को समझने के लिए कुछ भाषाएं होती हैं जिनको अपन तीन प्रकार से पढ़ते हैं या उन्हें कन्वर्ट करते हैं। एक अपन ने देखा जैसे असेंबलर, कंपाइलर और इंटरप्रेटर, ये तीन शब्द होते हैं। निम्न स्तरीय भाषा में तैयार किए गए प्रोग्राम को ट्रांसलेट कौन करता है? असेंबल करता है। कंपाइलर और इंटरप्रेटर ये उच्च स्तरीय भाषा में लिखे गए प्रोग्राम को तैयार करते हैं। इसके बारे में हम आपको अभी आगे बताएंगे, पहले आप इतना समझ लीजिए। बस ट्रांसलेटर कितने याद होते हैं आपको याद रखना है। ट्रांसलेटर का सिर्फ कार्य इतना होता है कि जो सोर्स प्रोग्राम होता है, जो अपना सोर्स प्रोग्राम होता है उच्च स्तरीय भाषा में लिखा हुआ, उसको ऑब्जेक्ट प्रोग्राम में कन्वर्ट करता है। पहले उसको ऑब्जेक्ट प्रोग्राम में कन्वर्ट करता है, ऑब्जेक्ट प्रोग्राम में कन्वर्ट करता है। चलिए आगे बात करते हैं। हाँ, और एक होता है यूटिलिटी सॉफ्टवेयर। इसका काम क्या होता है यूटिलिटी सॉफ्टवेयर का? यूटिलिटी सॉफ्टवेयर क्या करता है पहले तो आपको ये पता होना चाहिए, फिर अपन बात करते हैं यूटिलिटी सॉफ्टवेयर की। यूटिलिटी सॉफ्टवेयर जैसे आपने बोला डिस्क फ्रेगमेंटेशन कर दीजिए, उसने सॉफ्टवेयर तो डाल दिया, लेकिन क्या बिना यूटिलिटी सॉफ्टवेयर के वो ई में एफ में कहीं जा पाएगा? कहीं नहीं जा पाएगा, ठीक है। तो डिवाइस को फ्रेगमेंट करने के लिए इसका यूज किया जाता है। इस तरह से आप याद कर सकते हैं। डिवाइस को फ्रेगमेंट करने के लिए, एक सेकंड रुकिए, हाँ, डिवाइस को फ्रेगमेंट करने के लिए पूरा कर लेगा ये। और आपका ये कहेंगे कि जो अपन फॉर्मेट करते हैं, फॉर्मेट में इसका यूज बहुत अच्छे से हो जाता है। यहां पे अपन यूटिलिटी सॉफ्टवेयर का यूज करते हैं। चलिए आगे बात करते हैं अपन।
डिस्क क्लीन अप करने के लिए यूज करते हैं, बैकअप प्रोग्राम के लिए यूज करते हैं, एंटीवायरस यूटिलिटी के लिए यूज करते हैं, फाइल मैनेजर करने के लिए। सबसे अच्छा शब्द जो हमने अभी आपको रोका था, फाइल को मैनेज करने के लिए अपन किसका यूज करते हैं, यूटिलिटी सॉफ्टवेयर का यूज करते हैं। चलिए आगे बात करते हैं, सिस्टम सॉफ्टवेयर क्या कहलाता है। अब अपन डिटेल में थोड़ी सा जो हमने आपको बताया उसको हम भाषा के रूप में आपको बता देते हैं क्या कहलाता है। सिस्टम सॉफ्टवेयर की बात करते हैं, कंप्यूटर के मूलभूत कार्यों को संपन्न करता है, कंप्यूटर और उपयोगकर्ता के बीच मध्यस्थ का कार्य करता है, जैसा कि अभी हमने बोला। पूरी भाषा लिखी हुई है, आपको कुछ नहीं करना, सिर्फ आपको समझना है और याद करना है। लाइनक्स ऑपरेटिंग सिस्टम में रीड टाइम ऑपरेटिंग सिस्टम का उदाहरण है। लाइनक्स एक ओपन सोर्स ऑपरेटिंग सिस्टम भी है। टर्न अराउंड टाइम टाइम की बात करते हैं, इनपुट देने और आउटपुट प्राप्त करने के बीच के समझ को अपन क्या, समय को क्या कहते हैं, टर्न अराउंड टाइम। चलिए आगे बात करते हैं, लैंग्वेज ट्रांसलेटर। यही बात करना था अपन को, लैंग्वेज ट्रांसलेटर की बात करते हैं। सबसे पहले क्या लिखा है हमने, असेंबलर के लिए क्या लिखा है, यह निम्न स्तरीय भाषा में लिखे प्रोग्राम को क्या करता है, मशीन भाषा में परिवर्तित करता है, यानी सोर्स कोड को ऑब्जेक्टिव कोड में परिवर्तन करता है। इसका हमने कंपाइलर के बारे में बताया कि यह उच्च स्तरीय भाषा में लिखे प्रोग्राम को मशीन भाषा में परिवर्तित करता है, यही मैंने आपको वहां बताया, यही लिखा हुआ है। यह पूरे प्रोग्राम को, अब कंपाइलर और इंटरप्रेटर में क्या अंतर है, कंपाइलर और इंटरप्रेटर में यह अंतर हो जाता है, बेसिक अंतर ये होता है कि कंपाइलर क्या करता है, पूरे पूरे प्रोग्राम को एक साथ कन्वर्ट, एक साथ परिवर्तित करता है, ठीक है, और सभी गलतियों को एक एक करके बताता है। कंपाइलर प्रोग्राम को मशीनी भाषा में तो परिवर्तित करता है, किंतु इसे क्रियान्वित नहीं करता। सबसे इंपॉर्टेंट यही लाइन होती है। चलिए इसके बाद इंटरप्रेटर की बात करते हैं, थोड़ी सा डिफरेंस आ जाएगा, इसी का सुधार क्या हो जाएगा, इंटरप्रेटर के उच्च स्तरीय भाषा को कंपाइलर की तरह ही मशीन भाषा में परिवर्तित करता है, प्रोग्राम को एक एक लाइन में अनुवादित करता है, एक एक गलतियों को बताता है, यह प्रोग्राम को मशीन भाषा में परिवर्तित कर क्रियान्वित भी करता है। इसके बाद नीचे एक लिखा है कि यूनिक्स किसे कहते हैं, उन्नीस सौ सत्तर में केन थॉम्पसन तथा डेनिस रिची द्वारा हाई लेवल लैंग्वेज में लिखा गया पहला ऑपरेटिंग सिस्टम प्रोग्राम कौन सा है, यूनिक्स है। ये आपको याद रखना है, इसको हिंदी में लिखते हैं यूनिक्स। तो पहला ऑपरेटिंग सिस्टम प्रोग्राम कौन सा है, यूनिक्स है। किसने किया, डेनिस रिची और आपका थॉम्सन ने, के थॉम्सन ने। APPLICASONSOFTWARE की बात करते हैं, जैसा कि आपको वहां बताया था, फिर से आपको एक बार बता देते हैं कौन कौन से होते हैं एप्लीकेशन। हाँ, अभी APPLICASONSOFTWARE की अपन ने चर्चा नहीं करी। चलिए वापस चलते हैं अपन मैप में। अब बात करते हैं, ये तो हमने सिस्टम सॉफ्टवेयर के बारे में आपको पूरा बता दिया, अब बात करते हैं APPLICASONSOFTWARE. एप्लीकेशन क्या काम करता है सर, बताइए ना, एप्लीकेशन क्या काम करता है, आप सोचिए थोड़ी सा, तब मैं आपको बताऊं कि एप्लीकेशन सर ये काम करता है। एप्लीकेशन भाई मेरे सिर्फ एक ही काम करता है, जिस तरह से सिस्टम सॉफ्टवेयर हार्डवेयर और उपयोगकर्ता के बीच का कार्य कर रहा था, उसी तरह APPLICASONSOFTWARE सिस्टम सॉफ्टवेयर और उपयोगकर्ता के बीच का कार्य करता है। यानी कहने का मतलब, जैसे मान लीजिए आपने विंडो भी डलवा है, सब डलवा है, ठीक है, क्या आप अगर आपको कोई काम करना है, मान लीजिए आपको कोई चीज टाइप करनी है, तो क्या आप क्या करेंगे? टाइप के लिए आप Internet खोलने खोल के बैठ जाएंगे क्या, कि गूगल क्रोम खोलेंगे और टाइप करने बैठ जाएंगे डाटा को? नहीं, पर्टिकुलर किसी भी काम के लिए एक पर्टिकुलर कोई सॉफ्टवेयर बनता है, उसके लिए अपन किसका यूज करते हैं? एप्लीकेशन सिस्टम का, सॉफ्टवेयर का। इसके लिए अपन क्या बोल सकते हैं कि किसी विशेष ऑपरेटिंग सिस्टम को ध्यान में रखकर इसका यूज बनाया जाता है। जैसे कौन कौन से होते हैं, इतना समझ में आया? चलिए आगे चलते हैं इसके बारे में बात करने के लिए। यहाँ पे चलते हैं अपन APPLICATIONSOFTWARE में, इसमें पढ़िए क्या लिखा है। वर्ड प्रोसेसर, स्प्रेडशीट, क्या करते हैं स्प्रेडशीट में? एक्सेल में क्या करते हैं? गणितीय करने के लिए, पूरा कैलकुलेट करने के लिए अपन एक्सेल यूज करते हैं। एमएस वर्ड में यूज कहाँ करते हैं? पूरे वर्ड को तो सब अपन को फॉर्मेट में लिखना है, किसी भी चीज को क्या करना है, नोट्स बनाना तो अपन वर्ड में बताते हैं। स्क्रीन बनानी है हमें, पावर पॉइंट में प्रेजेंटेशन देना, पावर पॉइंट में वन नोट का यूज करते हैं, पेज मेकर का यूज करते हैं, एडोब फोटोशॉप का, अपने आप को खूबसूरत देखने के लिए एडोब फोटोशॉप का यूज करते हैं। चलिए, यूटिलिटी सॉफ्टवेयर क्या कहलाता है कि कंप्यूटर के कार्य को सरल बनाने, जैसा कि मैंने बताया था, उसे अशुद्धियों से दूर रखने तथा सिस्टम की विभिन्न सुरक्षा के कार्यों में बनाया एक सॉफ्टवेयर होता है जिसमें अपन डिस्क फॉर्मेट कर सकते हैं। फॉर्मेटिंग के लिए बैकअप प्रोग्राम के लिए यूज करते हैं, डिस्क क्लीन अप करने के लिए, डिस्क फ्रेगमेंटेशन के लिए, डाटा कंप्रेस के लिए और फाइल को मैनेज करने के लिए। चलिए आगे बात करते हैं सबसे इंपॉर्टेंट पेज, स्टार बना लीजिए इस पेज को और बिल्कुल दिमाग में रख लीजिए, पीडीएस, पब्लिक डोमेन सॉफ्टवेयर कौन से कहलाते हैं? <clears throat> ऐसे सॉफ्टवेयर जो उपयोग के लिए तो मुफ्त में उपलब्ध होते हैं, ठीक है, जो आप फ्री में यूज करते हैं ना, अरे क्रैक कर लो इसको यार, इसका निकाल लो, चोरी कर लो, उन्हीं को कहते हैं पब्लिक डोमेन सॉफ्टवेयर। लेकिन ये शेयरवेयर और फ्रीवेयर इन्हें कहा जाता है। अब आपको हम अंतर समझाते हैं कि क्या अंतर होता है इनमें। देखिए क्या अंतर होता है। शेयरवेयर, सॉरी पीछे चला गया ये, चलिए बात करते हैं, एक सेकंड थोड़ी सी दिक्कत हो गई। चलिए बात करते हैं शेयरवेयर, फ्रीवेयर, ग्रुपवेयर और फर्मवेयर। चार प्रकार के हमने आपके सामने नाम लिखे हैं, जिनमें से सबसे इंपॉर्टेंट देखिए स्टार लगे हुए हैं, स्टार लगा देना, तारांकित प्रश्न है ये, इन पे आप मुझसे पूरक प्रश्न भी पूछ सकते हैं, है ना, तारा लगा दिया इसमें। चलिए पॉलिटी की बात हो रही थी अभी, क्या कहता है शेयरवेयर? सबसे पहले मुद्दे की बात करते हैं, शेयरवेयर क्या कहलाता है। आपने जैसे कोई भी हो, कोई भी अगर आप सॉफ्टवेयर लेते हैं, सब कुछ लेते हैं, आप देखना एक ट्रायल पीरियड के लिए आपको सॉफ्टवेयर दिए जाते हैं। इसकी भाषा क्या है कि कोई भी आप शुल्क नहीं देते हैं, लेकिन एक निश्चित समय के लिए आपको प्रयोग के लिए दे दिया जाता है, जिसमें अपन ट्रायल पीरियड कहते हैं, या ट्रायल डे के लिए देता है, कुछ पीरियड के लिए देता है, उसको अपन शेयरवेयर बोलते हैं, ठीक है। फ्रीवेयर किसको बोला जाता है? बिना शुल्क चुकाए व्यक्तिगत उपयोग के लिए।
एक बात बताइए, आप एंटीवायरस क्या पूरे क्या कहते हैं उसको, <clears throat> जब एंटीवायरस आप परचेस करते हैं तो क्या दुकान वालों के लिए करते हैं कि पर्सनल यूज के लिए करते हैं? बताइए, आप सॉफ्टवेयर किसके यूज के लिए परचेस करते हैं? पर्सनल यूज के लिए, ठीक है। तो कोई भी शेयरवेयर सबके लिए होता है, कोई भी यूज कर सकता है, लेकिन एंटीवायरस जैसे शब्द जो होते हैं ये बिना शुल्क चुकाए व्यक्तिगत उपयोग के लिए यूज किए जाते हैं, जिसमें संपूर्ण अधिकार किसका होता है? निर्माता के पास होता है, ठीक है। और जो अपने ट्रायल डे पीरियड में मिलते हैं इनमें आप कुछ डाल के क्रैक भी कर सकते हैं, देखा है आपने, करना आप कर हो सकता है आराम से, ठीक है। एंटीवायरस सॉफ्टवेयर कुछ होते हैं इनके अंतर्गत आते हैं, और प्रीमियम पैक भी जब आपको कुछ देर, जैसे आप कोई भी चीज यूज करना फिर देखना कुछ तो आपको दे देगा, लेकिन उसके लिए फिर प्रीमियम पैक बोलेगा कि कुछ सर्विस के लिए आपको प्रीमियम पैक लेना पड़ेगा। जैसे एंटीवायरस क्या करता है, डिटेक्ट तो कर लेगा लेकिन इरेज नहीं करता जब तक आप प्रीमियम पैक उसका परचेज नहीं करते हो, तो इन्हें कहते हैं फ्री वेयर। ग्रुप वेयर क्या कहलाते हैं? सामान्य उद्देश्य में लगे व्यक्तियों की सुविधा को ध्यान में रखकर विकसित किए जाते हैं ऐसे सॉफ्टवेयर, जैसे ईमेल। सामान्य उद्देश्य है इनका, उद्देश्य सबके लिए समान है और व्यक्तिगत की सुविधाओं के लिए इसका यूज किया जाता है। कौन कौन से कहलाते हैं, सबसे इंपॉर्टेंट है इनके एग्जाम्पल कि कौन कौन से ये कहलाते हैं। तो सबसे पहला सामान्य उद्देश्य में आपका आता है मल्टी यूजर, जो अपन देखते हैं कि कॉलेजों में या स्कूलों में अपन देखते हैं कि एक सॉफ्टवेयर से बहुत सारे कंप्यूटर यूज लगे हुए हैं, वो हो गया। ऑनलाइन चैट आप लोग करते हैं, ऑनलाइन चैट क्या आपको पता है कि एक समय में कितने लोग करते हैं? ईमेल आप भी कर रहे हैं, दूसरे भी कर रहे हैं। वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग, वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग आ सकता है इस बार, मैंने इसलिए डबल स्टार लगवाया कि वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग किस प्रकार का है, पीडीएस किस प्रकार का पीडीएस है, ग्रुप वेयर पीडीएस है, ठीक है, शेयरवेयर, फ्रीवेयर और ग्रुप वेयर। फर्मवेयर की बात करते हैं, एक प्रकार का सॉफ्टवेयर जिसका उपयोग हार्डवेयर की जगह। चलिए तो तीन याद रखिए, शेयरवेयर, फ्रीवेयर और ग्रुप वेयर। आगे बात करते हैं कंप्यूटर प्रोग्रामों की भाषा के बारे में। जैसा कि अभी हमने आपको बताया था भाषाओं का उल्लेख, क्या क्या है भाषाएं देखते हैं। प्रोग्रामों की भाषाओं को मुख्यतः उनके भागों के आधार पर तीन भागों में अपन ने डिवाइड किया। कौन कौन सी? मशीनी भाषा, असेंबली भाषा, उच्च स्तरीय भाषा। मशीनी भाषा कौन सी कहलाती है? अभी भी हमने आपको बताया था, फिर से आपको समझा रहे हैं। बाइनरी अंकों में एक्चुअली क्या होता है, जो डिजिटली अपन इसका यूज करते हैं, डिजिटली यूज करेंगे तो जीरो और वन के फॉर्मेट में इसका यूज किया जाता है। तो बाइनरी अंकों में लिखी भाषा को मशीन भाषा कहा जाता है, इसे निम्न स्तरीय भाषा भी कहते हैं। मशीन भाषा के क्रियान्वयन के लिए ट्रांसलेशन सॉफ्टवेयर की आवश्यकता नहीं होती। क्यों? क्योंकि ये निम्न स्तरीय भाषा में लिखा ही है, जीरो वन के फॉर्मेट में लिखा ही होता है। और इसके लिए हमने आपको क्या बताया था, निम्न स्तरीय भाषा यानी असेंबलर यूज करते हैं अपन इसके लिए। चलिए बात करते हैं दूसरे के लिए। दूसरी भाषा कौन सी कहलाती है? देखिए जूम करके थोड़ी सा आपको बता देते हैं। असेंबली भाषा, इसे निम्न स्तरीय भाषा भी कहते हैं। इस प्रकार में अक्षर और अंकों से बने न्यूमेरिक कोड का यूज किया जाता है, जैसे जोड़ने के लिए ऐड का, घटाने के लिए शब्द का। असेंबली भाषा यानी निम्न स्तरीय भाषा को असेंबलर के द्वारा मशीनी भाषा में परिवर्तित कर देता है। उच्च स्तरीय भाषा, यहां से क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट आता है कि पास्कल कैसी भाषा है? उच्च स्तरीय भाषा है। तो उच्च स्तरीय भाषा, इसे तीसरी पीढ़ी की भाषा भी कहते हैं। इस भाषा को कंपाइलर या ट्रांसलेटर में मशीनी भाषा में बदला जाता है।
अब देखते हैं कौन कौन सी एग्जाम्पल लिखी है। देखिए यहाँ पर थोड़ी सा आपको जूम करके लिखना पड़ेगा, अगर आप लिख सकते हैं तो लिख लीजिए। COBOL, Logo, BASIC, ALGOL, C, C plus plus, Java, Pascal, Prolog, सब कुछ मैंने डिटेल में बताया, लेकिन यहाँ पे देखिए ब्रैकेट में मैंने कुछ लिखवाया है कि ये फोर्थ जनरेशन की है कि फिफ्थ जनरेशन की है। तो आप लिख लीजिए, पास प्रोलॉग फिफ्थ जनरेशन की भाषा है, लिस्ट प्रोसेसिंग आपकी फिफ्थ जनरेशन की भाषा है, एसक्यूएल आपकी स्ट्रक्चर क्वेरी लैंग्वेज आपकी फोर्थ जनरेशन की है, जावा स्क्रिप्ट भी आपकी फोर्थ जनरेशन की भाषा है। फिर से मैं बता देता हूं, त्रिस्तरीय भाषा आपकी कौन कौन सी है, COBOL, Logo, BASIC, ALGOL, C, C plus plus, Java, Pascal और बस। प्रोलॉग जो सबसे इंपॉर्टेंट है फिफ्थ, फिफ्थ जनरेशन की है, लिस्ट प्रोसेसिंग भी आपकी फिफ्थ जनरेशन की है। एसक्यूएल की अगर बात करें तो structure query language fourth generation की है और जावा स्क्रिप्ट आपकी फोर्थ जनरेशन की लैंग्वेज है। सर एक बात बोलूं, आप सोच रहे होंगे सर इतने कम समय में इतना बेहतर कैसे हुआ? ये सर मेहनत है कि इतना बेहतर आपको सिर्फ वही संकलित करके दिया गया है जो पूछा जाता है। अगर किसी ने इतना कर लिया कहां से क्वेश्चन गलत होगा। चलिए अब अपन डिटेल एक एक बात कर लेते हैं थोड़ी सा। बेसिक जैसे मैंने लिखा, जूम करके आप पहले देख लीजिए एक बार कि लिखा क्या हुआ, बेसिक क्या लिखा है। पर्सनल कंप्यूटर में व्यवहार में लाई जाने वाली पहली उच्च स्तरीय भाषा। अब देखना दोनों में अंतर पढ़ना, फोर्ट्रॉन भी मैंने लिखा है और बेसिक भी लिखा है। फोर्ट्रॉन पढ़ो, पहली उच्च स्तरीय भाषा जिसका विकास उन्नीस सौ सत्तावन में आईबीएम कंपनी के जॉन बेकस ने किया था। यानी पहली उच्च स्तरीय भाषा कौन सी थी? फोर्ट्रॉन थी। लेकिन व्यवहार में कौन सी सबसे ज्यादा यूज की जाती है? आपकी बेसिक की जाती है। बेसिक को नींव का पत्थर भी कहा जाता है, नींव की पत्थर यानी सभी में यूज किए जा सके। इसके बाद विश्व में सबसे अधिक प्रयोग की जाने वाली भाषा कौन सी है? आपकी बेसिक ही है। इसका विकास उन्नीस सौ चौसठ में प्रोफेसर जॉन केमिनी तथा थॉमस कुर्टस द्वारा किया गया था। फोर्ट्रॉन किसको कहते हैं? फोर्ट्रॉन पहली उच्च स्तरीय भाषा जिसका विकास उन्नीस सौ सत्तावन में आईबीएम कंपनी के जॉन बेकस ने किया था। यह फार्मूला ट्रांसलेशन का संक्षिप्त किसका, देखिए फुल फॉर्म लिखा हुआ है, फार्मूला ट्रांसलेशन का संक्षिप्त रूप है जिसका उपयोग गणितीय सूत्रों की गणना में किया जाता है। किसकी? बीजगणित में। तो ये दोनों क्लियर हो गई। इसके बाद चलिए चलते हैं, फिर जूम करके आपको दिखाते हैं पास्कल। पास्कल आपको बताया था अभी हमने, प्रशिक्षुओं के प्रोग्रामिंग की अवधारणा स्पष्ट करने के लिए निकोलस बर्थ के द्वारा इसकी की गई थी उन्नीस सौ इकहत्तर में, लिखा हुआ प्रोफेसर निकोलस बर्थ के द्वारा, और इसे शिक्षा परक भाषा भी कहते हैं। सी की अगर बात करें तो इसका विकास उन्नीस सौ बहत्तर में डेनिस रिची तथा ब्रायन कर्निंघम द्वारा किया गया। जावा की बात करें, इंपॉर्टेंट है, सन माइक्रोसिस्टम के जेम्स गॉसलिंग द्वारा यह ऑब्जेक्ट ओरिएंटेड प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है। यहां से क्वेश्चन यही आता है कि जावा कैसी है, थर्ड स्तरीय है, फोर्थ स्तरीय, फिफ्थ, पहला क्वेश्चन। दूसरा इसके यूज के बारे में पूछ लिया जाता है। तीसरा किसने विकास किया। चलिए कोबोल कॉमन बिजनेस ओरिएंटेड लैंग्वेज व्यावसायिक कार्यों के लिए यूज की जाती है। और DBMS software, database management system software की अगर बात करें तो यहाँ पे तीन भाषाओं का सॉफ्टवेयर यूज करते हैं, Oracle, Microsoft SQL server, MS Access. जो पूरा चैप्टर है, कुछ लोग मंथन से बोलेंगे तो पूरा चैप्टर है भैया बिल्कुल नहीं पढ़ना, जो इंपॉर्टेंट है सिर्फ इतना ध्यान रखना है। सी के बाद एल्गोल याद रखिए, चलिए मैं कुछ और लिख देता हूं आप लोगों के लिए। एल्गोल, एल्गोल का इसके उसमें यूज करेंगे अपन, बीजगणितीय गणनाओं में यूज करेंगे, व्यावसायिक कार्यों के लिए कोबोल का जैसा हमने आपको बताया। और लोगो एक भाषा है, लोगो का यूज अपन किस लिए करते हैं, कम उम्र के बच्चों को रेखा चित्र और ग्राफिक्स, ग्राफिक के माध्यम से कंप्यूटर की शिक्षा देने के लिए इसका यूज किया जाता है। फोर्ट्रॉन हमने आपको बता दिया गणितीय सूत्रों के लिए और बीजगणितीय गणनाओं के लिए एल्गोल का यूज किया जाता है। चलिए, और ये आपकी भाषा यहाँ पे कंप्लीट हो जाती है। तो यहां से आपको बिल्कुल दिक्कत नहीं लेनी है। एक बार फिर से आप देख लीजिए, पूरी भाषाओं को मैंने कवर कराया है, जूम करके मैं दिखा देता हूं, और जिसको भी दिक्कत आए तो वो पॉज करके एक बार पूरी तरीके से देख सकता है। डीबीएमएस सॉफ्टवेयर में मैंने तीन सॉफ्टवेयर लिखवाए हैं, Oracle, Microsoft SQL server, Microsoft Access. बस सिर्फ आपको इतना याद रखना है। तो COBOL, Logo, BASIC, ALGOL, C, C plus plus, Java, Pascal, Lisp, SQL, JavaScript. चलिए आगे बात करते हैं, पूरे की डिटेल बता दी गई, आप यहां से देख सकते हैं। अब बात करते हैं प्रोटोकॉल। नेटवर्क पर प्रयुक्त कुछ प्रोटोकॉल होते हैं जिनका अपन यूज करते हैं। कौन-कौन से प्रोटोकॉलों का यूज किया जाता है इसके बारे में अपन बात कर लेते हैं। अब देखिए यहाँ पे डिटेल अपन बहुत जा सकते थे, डिटेल में इतना चला जाता हूं कि यहाँ पे आपको फायरवॉल में बताऊंगा तो फायरवॉल में आपको डिटेल और समझ में आ जाएगी कि वहां पे अपन कैसे कैसे इसका यूज करते थे, डिनायल ऑफ सर्विस कहां से लिया गया था। <clears throat> प्रोटोकॉल की बात करते हैं, यहां से देखिए सिंपली आपको समझना है। टीसीपी आईपी प्रोटोकॉल होता है, ट्रांसमिशन कंट्रोल प्रोटोकॉल यानी internet protocol, HTTP hyper text transfer protocol, FTP file transfer protocol, SMTP simple mail transfer protocol. इन चारों के फुल फॉर्म आपको याद रट लो, दिमाग में बैठा लो। इसके बाद बात करते हैं कुछ मेथड की बात में बात करते हैं कि कौन-कौन से हैं, किस प्रकार से अपन डाटा को कर सकते हैं। सबसे पहले हम बात करते हैं तो सिंप्लेक्स मेथड। सिंप्लेक्स मेथड आपका क्या कराता है, देखिए तीर लगा होगा आपको, तीर से समझना होगा कि इस प्रकार के ये मेथड है। बोलते बोलते गला दर्द होने लगता है सर, सुबह से ले रहा हूं आज क्लास, लेकिन बहुत दिन हो गया तो मैंने कहा नहीं आज कंप्यूटर कवर करवा दूंगा आप लोगों का। क्लास में तो मैंने पहले ही करा दिया था। सबसे पहले बात करते हैं सिंप्लेक्स की, ठीक है। नेटवर्क के क्या लाभ होते हैं ये सब आप लोग देख लीजिए, जो इंपॉर्टेंट है मैं सिर्फ वही कवर करा रहा हूं। सिंप्लेक्स मोड की अगर बात करते हैं, सिंप्लेक्स प्रेषक मतलब क्या होता है, सेंडर, और ये प्राप्तकर्ता मतलब रिसीवर होता है। जो इंग्लिश के हैं उनके लिए मैं बता रहा हूं रिसीवर।
क्या होता है कि एक ही दिशा में डाटा और सूचनाओं का, ये क्या जा रहा है, डाटा जा रही है और हमारी इंफॉर्मेशन जा रही है, ठीक है। ये हम शब्द पहले ही बता चुके हैं, डाटा क्या है, इंफॉर्मेशन क्या है, का एक ही दिशा में संचरण होना, मतलब सेंडर से रिसीवर की तरफ जाना सिर्फ एक ही दिशा में है। इसका सबसे अच्छा एग्जांपल क्या है, रेडियो। क्या भैया रेडियो सुनते हो तो यहां से चिल्ला पाते हो, अरे धीरे बोल, अरे ऐसा कर, करते हो क्या, नहीं कर पाते हो। बेचारा क्या करे, जैसे अभी हम हैं, हमने वीडियो आपको डाल दिया, आप हमें सुन ही सकते हो, बस वो बात अलग है कि आप कमेंट बॉक्स से हमें बता देते हो कि नहीं सर आपने अच्छा किया, नहीं सर आपने गलत किया, आप हमें बता देते हैं। यही बात आप लोगों की अच्छी लगती है कि आप लोग बस रिप्लाई देते रहिए और वीडियो को ज्यादा से ज्यादा फॉरवर्ड कीजिए, क्योंकि सर मैं मेहनत कर रहा हूं सिर्फ आप लोगों के लिए। <clears throat> हाफ डुप्लेक्स की बात करते हैं। हाफ डुप्लेक्स मतलब आधा डुप्लेक्स, समझ रहे हो, आधा, आधा आदमी, ये तो एक आदमी था, रेडियो पहुंच गया, आ, आधा आदमी। ये क्या कहता है कि हम बोलेंगे तो तुम सुनो, तुम नहीं कहते जब लड़ाई हो जाती है सुनो पहले हमारी बात, यही वही आदमी होता है। जब वो गुस्सा आ जाती है ना उसको, कहता सुनो पहले हमारी बात, फिर तुम कहते हो तुम हमारी सुनो, फिर वो कहता तुम हमारी सुनो, ये वही आदमी होते हैं, हाफ डुप्लेक्स, प्रेषक और प्राप्त करता, सेंडर और रिसीवर। टेलीफोन देखो ऐसे ही होता है फोन पे, टेलीफोन या फोन, आपने बोला उसने बोला, नहीं समझ में आया फोन काट दो, सुनना ही नहीं है हमें, ठीक है। और कुछ लोग ऐसे होते हैं इसी में भी रेडियो बन जाते हैं, वो बोलते ही रहता है, जैसे लड़का लड़कियों में यही होता है, गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड में बिल्कुल यही कहानी होती है, गर्लफ्रेंड बेचारी बोलती रहती है, बॉयफ्रेंड सुनता रहता है, और जब कभी उल्टा पड़ता है तो बॉयफ्रेंड बोलता रहता है, गर्लफ्रेंड सुनती रहती है, ठीक है। तो ये दोनों रेडियो का भी काम करते हैं, टेलीफोन का भी काम करते हैं। तो हाफ डुप्लेक्स कौन है आप समझ जाइए, और सिंप्लेक्स कौन है वो आप समझ सकते हैं। चलिए फुल डुप्लेक्स की बात करते हैं। चलिए प्रेषक और प्राप्तकर्ता, यानी डाटा का जो संचरण होता है दोनों दिशाओं में एक साथ हो, इसमें हो जाती है जब आप देखना लड़ाई हो जाए, एक चांटा उसने दिया, एक चांटा इसने दिया, तो फुल डुप्लेक्स। तो डाटा का, सूचना का दोनों दिशाओं में एक साथ प्रेषित किया जाना, ठीक है। तो इसमें कितने तार, चार लोगों की जरूरत पड़ती है, एक तार यहां से, मुझे हंसी आ रही है, एग्जाम्पल कितने अच्छे आप लोगों को बता दिए, कुछ लेकिन कुछ लोग बुरा मानेंगे, बुरा मत मानना भाई, उसके लिए सॉरी। <clears throat> वास्तविकता होती है ऐसा मैंने बताया है, ठीक है। अब ये मत कहना कि मैं भुक्तभोगी हूं, मैं नहीं हूं भाई। अभी प्रेषक और प्राप्तकर्ता, सेंडर और रिसीवर, और यहां से भी प्रेषक और प्राप्तकर्ता। चलिए फुल डुप्लेक्स भी हो गया है। इसके बाद बात करते हैं आपका अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अगला क्या कहता है आपका, अगला क्या कहता है, ये हो क्या जाता है इसको बेचारे को, ठीक है। चलिए अगला अपन देखते हैं क्या कहता है। हाँ, कंप्यूटर नेटवर्क का वर्गीकरण अपन पढ़ते हैं। किसका पढ़ते हैं? कंप्यूटर नेटवर्क का वर्गीकरण कैसे किया जाता है कंप्यूटर नेटवर्क का वर्गीकरण। अब देखिए इसमें अगर आप कहें कि सर बेस बैंड भी है, हाँ बॉड याद रखना एक शब्द आप, बॉड क्या कहलाता है, बॉड लिख देता हूं मैं इसको, हिंदी में भी लिख देता हूं। बॉड क्या कहलाता है? बॉड कहलाता है कि जो डाटा जाता है ना, अपना डाटा संचरण करने की माप, संचरण की गति को, डाटा संचरण की गति को लिख लीजिए, मापने की इकाई, डाटा संचरण की गति को मापने की इकाई, इसे अपन बोलते हैं बिट्स पर सेकेंड, बीपीएस, ठीक है।
और ब्रॉडबैंड और बेसबैंड ये दोनों अलग चीजें होती हैं, तो इसलिए अब इतना आप डिटेल में मत जाइए, सिर्फ इतना ऊपर से आप कवर कर लीजिए। इसके बाद बात करते हैं अपन मॉड्यूलेशन डिमॉड्यूलेशन में अभी आपको आगे बताता हूं। इसके पहले अपन बात करते हैं कंप्यूटर नेटवर्क कितने प्रकार से होता है। लोकल एरिया नेटवर्क, लोकल का गुंडा, मैन एरिया मतलब मेट्रोपॉलिटन एरिया नेटवर्क, मैन, और तीन प्रकार से अपन पढ़ते हैं, लैन, मैन, बैन। लेन, लाइन पे आदमी नहीं आए तो उसको क्या करो, बेन में बैठा दो, इसलिए अपन पढ़ते हैं लेन मैन बेन। आदमी लाइन में नहीं आ रहा उसको क्या करो, यानी आदमी मैन लाइन में नहीं आ रहा तो उसको अपन ने बेन में बैठा दिया। ये तीन प्रकार के कंप्यूटर नेटवर्क होते हैं। लोकल एरिया नेटवर्क भौगोलिक क्षेत्र बहुत कम होता है, लोकल एरिया की बात करते हैं, जैसे आप अपने स्कूल या कॉलेज में जो अपना लगा लेते हैं उसी को अपन बात करते हैं, या किसी ऑफिस या फैक्ट्री या यूनिवर्सिटी कैंपस में फैला हुआ क्षेत्र होता है। ईथरनेट एक लोकप्रिय नैन है, ये लैन है, नैन नहीं है, नैन, नैनो से नैन मत लड़ाओ, लैन लड़ाओ। तो ईथरनेट क्या है, इसको हिंदी में इंग्लिश में लिखते हैं ईथरनेट। याद रखना ये क्वेश्चन आ सकता है कि ईथरनेट एक लोकप्रिय है, लेन है, मेन है, बैन है। मेट्रोपॉलिटन एरिया नेटवर्क, इसका भौगोलिक क्षेत्र कितना होता है, लगभग 50 किलोमीटर तक का। केबल टीवी नेटवर्क ये अपना फैला हुआ होता है, और मैन का एक लोकप्रिय उदाहरण है। मैन का प्रयोग सीमित भौगोलिक क्षेत्र में स्थित मेन और उसके ऊपर जोड़ने के लिए किया जाता है। LAN plus LAN is equal to MAN कह सकते हैं। चलिए आगे बात करते हैं। इसमें एक एग्जाम्पल आप समझ सकते हैं, जैसे ये तीन डिब्बे में बना रहा हूं, ये हो गया आपका जिला, ये हो गया आपका राज्य और ये हो गया आपका भारत। तो आप मुझे बताइए कि इसमें आप समझिएगा कि जिला कौन है, राज्य कौन है, भारत कौन है। एक है लेन, एक है मैन, एक है बैन। अब आप सोचिएगा। चलिए आगे बात करते हैं। वाइड एरिया नेटवर्क, विस्तृत भौगोलिक क्षेत्र, एक राज्य जिसमें कंप्यूटर को प्रकाशित तंतु या कृत्रिम संचार उपग्रह द्वारा आपस में जोड़ा जाता है। ईथरनेट बैन का एक लोकप्रिय Internet, ईथरनेट नहीं Internet, सॉरी, Internet बैन का एक लोकप्रिय उदाहरण है। विश्व का पहला बैन कौन सा है? अर्पानेट। ये आपको याद रखना है। चलिए दो शब्द आते हैं। मॉडेम का फुल फॉर्म क्या होता है भैया? मॉडेम का फुल फॉर्म बताओ। मॉडेम का फुल फॉर्म होता है, देखिए मो और डैम, डैम में मुंह गया, मॉडेम। मॉड्यूलेशन, डीमॉड्यूलेशन, ठीक है। तो मॉड्यूलेशन और डीमॉड्यूलेशन। मॉड्यूलेशन कैसे करते हैं? मॉड्यूलेट करना यानी डिजिटल सिग्नल को एनालॉग में, और डीमॉड्यूलेट मतलब होता है जस्ट उल्टा, एनालॉग को डिजिटल में कन्वर्ट करना। अब इससे सिंपल सर मैं क्या कर दूं, एक शब्द और आता है F T T H, fibre to the home. बस इसका फुल फॉर्म याद रखना, फाइबर टू द होम. इसका फुल फॉर्म हो सकता है कि पूछ ले, फाइबर टू द होम. चलिए आगे बात करते हैं, जैसे वाईफाई का भी फुल फॉर्म ने लिखा वायरलेस फिडिलिटी, बस याद रखना है आपको ये होता क्या है। और मॉडेम का यूज किसमें करते हैं भैया? मॉडेम का यूज बताओ मैं कि किसमें किया जाता है मॉडेम का यूज।
मॉड्यूलेटर डीमॉड्यूलेटर अगर हमने आपको बता दिया, एनालॉग को डिजिटल में भी कन्वर्ट कर दिया, तो मॉडेम का यूज आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए, क्योंकि सबके घर में आज की डेट में मॉडेम है, तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताएंगे कि मॉडेम का यूज मैं देखूं तो कि लास्ट तक वीडियो कौन-कौन सुनता है। ठीक है, मैं मेहनत कर रहा हूं तो क्या आप लोग मुझे उसका रिजल्ट दे रहे हैं। चलिए आगे बात करते हैं। अब बात करते हैं टोपोलॉजी। कौन कौन सी होती है भैया? Bus topology, star topology, ring topology, mesh topology. ये होती क्या है समझने पहले तो यही समझना है। टोपोलॉजी सबसे पहले क्या आता है? टोपोलॉजी, जिसको हमने क्या किया, ठंड आ गई है, टोपा पहना दिया। सबसे पहली बात ये होती है टोपा, टोपोलॉजी मतलब क्या हुआ, जो अपना नेटवर्क होता है उसमें नोड्स और टर्मिनल्स को आपस में जोड़ने के तरीका होता है एक, सिर्फ इतनी से आपको सिंपल भाषा में याद रखना है। अब कैसे कैसे जोड़ सकते हैं अपन, बताओ भैया कैसे जोड़ सकते हैं। हाँ, अभी आप ये मत कहना कि सर आपने तो इसमें आविष्कारक बताई नहीं। आविष्कारक मैंने अभी भी बोल रहा हूं कि मैं आपको अलग वीडियो के माध्यम से पूरे कवर करा दूंगा, टेंशन नहीं लेना आपको। हाँ चलो, टोपोलॉजी कौन कौन सी होती है? बस टोपोलॉजी। बस, आपने बस देखी है? बिल्कुल देखी होगी सर। देखिए मैं दिखाता हूं आपको, वो वाली बस नहीं, अपनी बस। बस ये देखो, दो पहिए बन गए, ये बन गई बस। ये कांच लगा दो, ये एक आदमी बिठा दो, ये बैठ गया आदमी, ठीक है, पीछे सवारी बैठ गई, ये होती है बस। अब बस तो बन गई, तो बस टोपोलॉजी का मतलब क्या होता है कि एक साथ सभी लोगों को लेके जाना, यही होता है। मतलब कि अगर अपन बात करें तो बस टोपोलॉजी में होता है कि एक साथ सभी लोगों को लेके जाना है। A node, B node, C node, D node, E node, जैसा कि आप देख पा रहे हैं। तो एक बस हो गई और सभी लोग इस पर बैठ के जा रहे हैं। तो क्या कहा इसको हमने, इसमें एक केबल जिसमें एक ट्रांसमिशन लाइन का यूज करते हैं, सारे नोड्स जुड़े होते हैं। इसमें ब्रॉडकास्ट नेटवर्क भी कहा जाता है। और हमने आपको पहले ही बताया ईथरनेट इसका लेन का सबसे अच्छा एग्जांपल है, जिसमें अपन बस टोपोलॉजी का यूज करते हैं। लेकिन इसका ड्रॉबैक क्या है? ड्रॉबैक ये है कि अगर बस में से किसी, किसी की तबीयत खराब हुई तो क्या बस रुकेगी? नहीं, उसको अपन इनो पिला देंगे, नींबू खिला देंगे और वो चलता रहेगा बेचारा। नहीं तो किसी को उल्टी आती तो वो गोली खा लेगा, यही होता है बस में। लेकिन अगर बस खराब हो गई, धुआं छोड़ दिया बस ने, पुरानी थी, ठीक है, तो क्या होगा, पूरा सिस्टम क्रैक, यही होता है। फायदा क्या होता है कि खर्चा बचता है। सबसे बड़ी चीज की एक ही ट्रांसमिशन लाइन से, जैसा कि बोला जा रहा है कि आप पब्लिक बोलते भी हैं कि सर आप अपने सेल्फ व्हीकल की जगह पब्लिक व्हीकल का यूज कीजिए तो ट्रैफिक कम होगा, इसलिए अपन बस टोपोलॉजी का यूज करते हैं। स्टार टोपोलॉजी किसको कहते हैं? स्टार बनाते हैं, स्टार। देखिए ये बना स्टार, बन गया स्टार।
स्टार टोपोलॉजी में ये होता है कि सबसे बड़ी चीज स्टार टोपोलॉजी में याद रखना आप कि एक नोड होता है, होस्ट कंप्यूटर जिसको कहते हैं, जैसा कि आप मैप में देख पा रहे हैं, और बाकी सब अलग-अलग आपस में जुड़े होते हैं। मुख्यतः कंप्यूटर प्रभावित तो, तो सब बंद हो जाते हैं, यानी ये प्रभावित होगा तो सब बंद हो जाएगा, नहीं तो अन्य के प्रभावित होने पर कोई दिक्कत नहीं होती है। रिंग टोपोलॉजी में क्या होता है कि इसमें यह होता है कि जो बस होती है ना, तो बस के सभी टर्मिनल्स को आपस में मिला दिया जाता है, और अगर इसमें एक भी प्रभावित हो जाता है, अगर कोई एक में भी डाटा नहीं पहुंचता तो पूरा सिस्टम प्रभावित हो जाता है। तो रिंग टोपोलॉजी का फिर फायदा क्या है कि इसमें किसी प्रकार के केंद्रीय कंप्यूटर की जरूरत नहीं पड़ती है। चलिए मैश टोपोलॉजी, इसमें सभी से डाटा ट्रांसफर होता रहता है, लेकिन मैश टोपोलॉजी में सबसे बड़ी प्रॉब्लम यह है कि खर्चा बहुत होता है, क्योंकि डाटा का संचरण सभी दिशाओं में एक साथ होता है। लेकिन आज की टेक्नोलॉजी में मैश टोपोलॉजी का ही यूज किया जा रहा है। क्यों? क्योंकि वायरलेस टेक्नोलॉजी बहुत तेजी से विकसित कर रही है, याद रखना, क्योंकि इसमें वायर की जरूरत नहीं है, तो सब कहीं डाटा संचरण हो रहा है। तो वायरलेस टेक्नोलॉजी के लिए मैश टोपोलॉजी सबसे अच्छी एग्जाम्पल है। इसके बाद बात करते हैं Internet, आपकी जान Internet. चलिए Internet क्या कहलाती है? मॉडेम की गति को किसमें नापते हैं? हमने आपको बताया था बॉड में नापते हैं, बिल्कुल याद रख लेना। Internet की बात करते हैं, Internet क्या कहता है? Internet किसे कहते हैं? नेटवर्कों का नेटवर्क कहलाता है। क्या कहलाता है भैया? नेटवर्कों का नेटवर्क। राजाओं का राजा कौन कहलाता है? महाराजा। कौन थे Internet का जनक? कौन थे भैया Internet का जनक? कौन है भैया जिन्होंने आप लोगों को खराब कर दिया, आपकी आदत खराब कर दी? जेसी लिकलाइडर। इन्होंने भैया क्या किया? Internet का जनक किया। लेकिन Internet बहुत अच्छी चीज है, खराब नहीं कहूंगा मैं। Internet आप लोगों को, जैसा कि आज आप, हम आपसे जुड़ पा रहे हैं, आप हमसे जुड़ पा रहे हैं, कहां आप हैं कहां मैं हूं लेकिन नहीं पता, लेकिन सिर्फ Internet के माध्यम से ही आज इतने दूर दूर से लोग एक दूसरे से कांटेक्ट बना पा रहे हैं। अच्छा है, लेकिन कुछ लोग इसका गलत इस्तेमाल करके इसको गलत कहने पे मजबूर कर देते हैं। डब्ल्यू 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 का जनक अगर बोले तो टिम बर्नर्स ली को डब्ल्यू डब्ल्यू, इसको मैं जूम कर देता हूं अगर आप लोग समझ नहीं पा रहे हो तो। डब्ल्यू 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 का वर्ल्ड वाइड वेब इसका फुल फॉर्म होता है। उन्नीस सौ नवासी में इंग्लैंड के जो है टिम बर्नर्स ली ने इसका उपयोग किया था। <clears throat> चलो इसके बाद बात करते हैं, कुछ फैक्ट हैं आप लोग पढ़ लीजिएगा। इसके बाद बात करते हैं भारत में Internet सेवा का प्रारंभ बीएसएनएल विदेश संचार निगम लिमिटेड उन्नीस सौ पंचानवे में होता है। हाँ, आईएसओ दो, दो संस्थाएं आपको याद रखनी है, आईएसओसी और आईकैन। आईएसओसी यानी Internet सिक्योरिटी, इसकी स्थापना उन्नीस सौ बानवे में, यह एक गैर लाभकारी संगठन है, Internet से संबंधित सभी मानकों, प्रोटोकॉल और नीतियों का विकास करता है। जबकि ICANN internet cooperation for assigned name and number उन्नीस सौ अंठानवे में यह संगठन Internet पर आईपी एड्रेस और डोमेन नेम देता है। सिर्फ इतना आपको याद रखना है। बात आती है कि इस पर कौन-कौन सी भाषाएं, हमने जैसे Internet पर प्रोटोकॉल आपको बताई दिए थे कौन-कौन से यूज होते हैं, TCP IP, SMTP, HTTP.
FTP सब आपको बता दिया, एक बार आप उसको जरूर देख लेना। डब्ल्यू डब्ल्यू पर कौन कौन सी भाषाएं प्रयुक्त की जाती हैं, सबसे इंपॉर्टेंट पोर्शन यहां से आपका क्वेश्चन उठता है, डब्ल्यू डब्ल्यू पर प्रयुक्त भाषाएं। अच्छा, डब्ल्यू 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 मुझे कमेंट बॉक्स में बताना और Internet में क्या अंतर है, कॉमन सेंस का क्वेश्चन है ये, ये मत कहना कि सर क्या क्वेश्चन पूछा, तो आप थोड़ी सा लॉजिकली मुझे बताइए क्या अंतर है। HTML, XML, ठीक है, ये आपको बताना है। HTML सबसे ज्यादा क्वेश्चन पूछा जाता है कि हाइपर टेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज इसका फुल फॉर्म होता है, यह डब्ल्यू डब्ल्यू पर वेब पेज को तैयार करने के लिए प्रयुक्त सॉफ्टवेयर लैंग्वेज है। जबकि XML extensible markup language है, या डब्ल्यू डब्ल्यू पर वेब पेज तैयार करने के लिए प्रयुक्त एक लैंग्वेज भी है। HTML भाषा में जहां वेब पेज के डिजाइन पर ध्यान देती है, वहीं XML भाषा में डाटा स्टोर करने और डाटा स्थानांतरण करने पर जोर देती है। कुछ और भाषा की बात करते हैं, जैसे जावा स्क्रिप्ट भाषा हमने आपको बताई थी, सन माइक्रोसिस्टम के द्वारा तैयार की गई। और इसी के बाद आपकी पीएचपी, पीएचपी भाषा आपको याद रखनी है, hyper text pro pre processor, यही बताया था, हाइपर टेक्स्ट प्री प्रोसेसर। चलिए इसके बाद बात करते हैं प्री प्रोसेसर के बारे में, हमने आपको बता दिया। हाँ, यहाँ पे कुछ और चीज आती है, जैसे आईपी एड्रेस के बारे में अगर हम बात करें तो बड़ी डिटेल में चला जाता है आईपी एड्रेस कि IPv4 के बारे में बात करते हैं, Internet प्रोटोकॉल वर्जन, वो आपके उपयोग का नहीं है। IPv6 बस याद कर लीजिए कि IPv4 और IPv6 इन दोनों में अंतर आता है। ये 32 बिट के लिए यूज किया जाता है और इसमें 128 बिट के लिए ये यूज किया जाता है। चलिए, तीन डॉट का इसमें यूज होता है, इसमें चार डॉट, चार शब्दों के बाद यानी हेक्साडेसिमल का यूज IPv6 में किया जाता है। <clears throat> इसके बाद जहां से आपका क्वेश्चन आता है इसको अपन दिखाते हैं आपको जूम करके। देखिए, जादू का पिटारा, डोमेन नेम, यहां से आप क्वेश्चन गलत करते हैं। चलिए शुरुआत करते हैं यहां से। डोमेन नेम आपका क्या कहता है? डोमेन नेम क्या कहता है कि नेटवर्क में प्रत्येक वेबसाइट को एक विशेष नाम दिया जाता है। बिल्कुल भाषा समझिए क्या लिखा है कि नेटवर्क में प्रत्येक वेबसाइट को एक विशेष नाम दिया जाता है, जिसे अपन क्या कहते हैं, उस वेबसाइट का एड्रेस, जैसे IND ACADEMY. संख्याओं से बने, जूम करना ही पड़ेगा सर, ये बहुत छोटा हो रहा है। संख्याओं से बने आईपी एड्रेस को शब्दों में बने डोमेन नेम में बदलना, ये सिर्फ इंपॉर्टेंट आपको याद रखना है कि डोमेन नेम कैसे होते हैं। चौसठ करेक्टर हो सकते हैं, ठीक है, एकमात्र विशेष करेक्टर इसमें यूज किया जाता है। डोमेन नेम का अंतिम भाग डॉट के बाद लिखा जाता है, किसी संगठन या देश को इंगित करता है। तो ये जो संगठन और देश को इंगित करता है, इसके बारे में हम आपको बता रहे हैं कि आप देख लीजिए एक बार कौन कौन से देश और संगठन को ये इंगित करता है, किस किस को करता है। <clears throat> चलिए देख लीजिए, सबसे पहले ईडीयू की अगर बात करें तो एजुकेशन की बात करता है, ओआरजी की बात करें तो ऑर्गेनाइजेशन की, dot co, dot company, dot in India, dot UK United Kingdom, dot US United State of America, dot com commercial, dot government और डॉट इंटरनेशनल। चलिए इसके बाद टॉपिक आता है आपका यूआरएल, सबसे इंपॉर्टेंट है। यूआरएल का फुल फॉर्म होता है यूनिफॉर्म रिसोर्स लोकेटर। यूनिफॉर्म की अगर बात करें तो डब्ल्यू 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 पर किसी वेबसाइट या वेब पेज का विशेषीकृत पता, उस वेबसाइट या वेब पेज का यूआरएल कहलाता है। क्या होता है भैया यूआरएल? तो क्या एक क्वेश्चन यहां पे आता है, क्या यूआरएल में डोमेन नेम को शामिल किया जाता है या नहीं? देखिए यहां लिखा हुआ है यूआरएल में डोमेन नेम को शामिल किया जाता है, बिल्कुल याद रखिएगा, ठीक है। तो ये विशेषीकृत पता होता है किसी वेबसाइट या वेब पेज का। वेब ब्राउजर क्या कहलाते हैं, यहीं से क्वेश्चन आते हैं। वेब ब्राउजर की अगर हम बात करें तो वेब ब्राउजर बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, तो आपको याद रखना है। कौन कौन से होते हैं वेब ब्राउजर? यह एक एप्लीकेशन प्रोग्राम है। देखिए एप्लीकेशन शब्द आ गया, APPLICATIONSOFTWARE आ गया, एप्लीकेशन शब्द जो डब्ल्यू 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 पर स्थित हाइपर टेक्स्ट डॉक्यूमेंट को उपयोगकर्ता के लिए उपलब्ध कराता है, ठीक है। ब्राउजिंग, सर्फिंग के लिए अपन यूज करते हैं, वेब पेज को देखना कहलाता है। कौन कौन से होते हैं, यहाँ से क्वेश्चन यही आता है। अगर आपको पता हो तो Google Chrome, Mozilla Firefox, Opera, बिल्कुल याद रखिए, सुन लीजिएगा, एप्पल का सफारी, Internet एक्सप्लोरर और यूसी ब्राउजर लिख देता हूं मैं, यहां पे मैंने नहीं लिखा है, यूसी ब्राउजर, ओपेरा, बिल्कुल गलत नहीं करना है। और आपका होता है मैक्सटन, मैक्सटन, बस इतने आप याद कर लीजिए, ओपेरा, यूसी ब्राउजर और <clears throat> आपका Internet Explorer, Mozilla, Apple, Safari, Google Chrome, ये आपके क्या होते हैं, वेब ब्राउजर होते हैं, जहां से अपन क्या करते हैं, डॉक्यूमेंट को उपयोगकर्ता के लिए उपलब्ध कराते हैं। सबसे पहले वेब ब्राउजर का विकास किसने किया था? टिम बर्नर्स ली ने उन्नीस सौ इक्यानवे में। यहां से दूसरा टॉपिक आता है आपका SEARCHENGINE. वेब ब्राउजर हमने आपको बता दिया पूरा। दूसरा टॉपिक आता है आपका SEARCHENGINE. SEARCHENGINE क्या कहलाता है? Internet के अथाह भंडार में से वांछित सूचना को खोजना। हमने पूरे Internet में से क्या किया, कुछ सूचनाओं को निकालना होता है तो उसको अपन क्या कहते हैं, SEARCHENGINE. तो SEARCHENGINE कौन कौन से होते हैं? गूगल, याहू, बाइडू, बिल्कुल लिखवाते चल रहा हूं मैं, आप लिख लीजिए, कुछ लिखे हैं कुछ नहीं लिखे। बाइडू और आपका लिखा हुआ है ask dot com, Alta Vista और डक डक गो, जो क्वेश्चन पूछा गया था डक डक गो, ये आपको याद रखना है। बिंग, बिंग आपको याद रखना है, माइक्रोसॉफ्ट का है। और यांडेक्स ये आपका रशिया का है। इतने याद रख लीजिए। लाउ, लाए, एल वाई सी ओ एस, फिर से बता देता हूं एक बार कौन कौन से बताया मैंने, Baidu, Google, Yahoo, ask dot com, Bing, duck duck go, DuckDuckGo, Yandex, ask dot com यहाँ लिखा हुआ है, ठीक है आपको, और ला L Y C O S लाओसोस, ये आपको याद कर लेना। SEARCHENGINE भी हमने आपको बता दिया, वेब ब्राउजर भी बता दिया, डोमेन नेम भी आपको बता दिया क्या होता है। इसके बाद हमने आपको लैंग्वेज के बारे में बता दिया, तो आपको बिल्कुल टेंशन नहीं लेना है। आगे बात करते हैं स्पैम। कंप्यूटर और Internet का प्रयोग कर अनेक व्यक्तियों को अवांछित और अवैध रूप से भेजे गए संदेश को अपन क्या कहते हैं? स्पैम। ये क्वेश्चन बहुत पूछता है बेचारा अपना पीएससी आयोग। इसके बाद आपका सबसे अच्छा और इंपॉर्टेंट टॉपिक कौन सा आता है? फायरवॉल। क्या कहलाता है? अच्छा, एक शब्द और यहाँ पे पढ़ लीजिए, कुकीज क्या कहलाता है। मैं आपको डिटेल बता देता हूं तो आप लोग उस हिसाब से उसको नोट कर लीजिए। वह सॉफ्टवेयर जिसके द्वारा कोई वेबसाइट कुछ सूचनाएं उपयोगकर्ता के कंप्यूटर पर स्टोर करता है। फिर से बता रहा हूं, वह सॉफ्टवेयर एक प्रकार का कुकीज क्या है, एक सॉफ्टवेयर है जिसके द्वारा कोई वेबसाइट कुछ सूचनाएं उपयोगकर्ता के कंप्यूटर पर स्टोर करता है। बात करते हैं फायरवॉल, सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक अभी आपके लिए कि अनाधिकृत व्यक्तियों के प्रवेश को रोकने के लिए किसका यूज किया जाता है? फायरवॉल का। सामान्य नेटवर्क और सुरक्षित नेटवर्क के बीच गेटवे का काम कौन करता है? फायरवॉल काम करता है। अब देखिए यहाँ पे हमने ये जनरेशन लिखी हुई है, यहीं से क्वेश्चन आया था, थोड़ी जूम करके आप समझ लीजिए, डिटेल जाना पड़ेगा कि फर्स्ट जनरेशन की अगर बात करें, मैं इंग्लिश में भी बता देता हूं कि firewall is a network security system that monitor and control incoming and outgoing network traffic based on predetermined securities, securities rises. Typically, it's a barrier between a trusted internal and network and untrusted external network के बीच में। यहां से जनरेशन की बात करते हैं तो फायरवॉल में हम तीन चार जनरेशन देखते हैं। फर्स्ट जनरेशन में हमने पैकेट फिल्टर का यूज किया था, act by inspecting packet transfer between computer, यानी कंप्यूटर के जो अपन सूचना भेजते थे पैकेट के फॉर्म में भेजते थे। सेकंड जनरेशन में अगर हम बात करें तो स्टेटफुल फिल्टर का यूज किया गया, जिसमें अपन ओएसआई मॉडल का यूज करते हैं। इसमें फोर्थ लेयर तक अपन गए थे, फोर्थ लेयर था आपकी ट्रांसपोर्ट लेयर कहलाती है। और डिनाइल ऑफ सर्विस अटैक का यूज कहां किया गया था? सेकेंड जनरेशन में। थर्ड जनरेशन की अगर हम बात करें तो एप्लीकेशन लेयर का यूज करने लगे थे, जिसमें अपन अभी यूज कर रहे हैं एचटीटीपी, एफटीपी और डोमेन नेम का। इसके बाद अगर अपन यूज करेंगे तो आईपीएस जो लिखा हुआ है full form institution prevention system का, और W A F web application firewall का।
इसके बाद थोड़ी सा और आता है बेसिक जो अपन पढ़ते हैं, इसमें अपन टीसीपी प्रोटोकॉल ही पढ़ लेते हैं, LAN WAN network, network based ये अपने फिल्टर हैं कि firewall generally categorize network based और होस्ट बेस्ड। चलिए, तो ये अपना काम का नहीं है था, जो आपके काम का था वो मैंने आपको बता दिया। इसके बाद बात करते हैं अपन malware की। malware सबसे इंपॉर्टेंट आपके लिए टॉपिक है इस समय, और यहां से क्वेश्चन आपका आता ही आता है। चलिए, malware क्या कहलाता है? पहले तो आपको यह पता हो कि malware कंप्यूटर में बिना जानकारी के घुसना, ठीक है। कौन कौन से होते हैं malware? Virus, Trojan horse, spyware, adware, ransomware, बहुत इंपॉर्टेंट है, बिल्कुल याद रखना रैंसमवेयर, ठीक है। बैकडोर, वॉर्म, ट्रोजन हॉर्स लिखवा दिया आपको, तो ये आपको याद रखने हैं, पूरे नाम बिल्कुल दिमाग में छाप लेना, ये सब आपके कौन है? malware. वायरस से बोल, फिर से बोल रहा हूं मैं, virus, Trojan horse, spyware, ransomware और वार्म। अब ये एक एक टॉपिक की बात करते हैं, क्या कहलाते हैं। वायरस क्या कहलाता है? वायरस तो आप लोग समझते हैं क्या कहलाता है, आपके दिमाग में कुछ गंदा आ जाना, वही तो वायरस है। पढ़ाई हो नहीं रही है सर, यह एक सॉफ्टवेयर प्रोग्राम है जो डाटा की कॉपी बना लेता है। कौन कौन से आते हैं इसके अंदर? वॉर्म और ट्रोजन हॉर्स। वॉर्म अपनी कॉपी खुद बनाता है, जबकि ट्रोजन हॉर्स यह स्वयं को एक उपयोगी सॉफ्टवेयर जैसे गेम या यूटिलिटी प्रोग्राम आदि की तरह प्रस्तुत करता है। ले और या यहाँ पे एक बात याद रखना, ये अपनी कॉपी स्वयं नहीं बना पाता, लिखा हुआ है बिल्कुल स्टार बना लेना। तो वायरस के अंदर वॉर्म और आपका ट्रोजन हॉर्स आ जाएंगे। तो सीक्वेंस जरूरी है, पूरा आप सीक्वेंस के साथ पढ़िए, याद हो जाएगा। स्पाईवेयर कंप्यूटर उपयोगकर्ता के लिए विरुद्ध एक जासूसी की तरह, स्पाई मतलब समझते हैं छुप के जासूस करना, कैमरा। रैंसमवेयर कंप्यूटर और फाइल में जैसा भी हुआ था, बिटकॉइन में डिमांड की गई थी, तभी बिटकॉइन का चलन बहुत तेज हुआ था, याद रखना। रैंसमवेयर मुझे डिटेल बता सकता है कोई रैंसमवेयर की कमेंट बॉक्स में कि क्या क्या हुआ था इसमें और किस किस देश को सबसे ज्यादा प्रभावित हुआ था। कंप्यूटर और फाइल को लॉक कर देना, फिरौती की मांग करना, बिल्कुल दिमाग में बैठा लीजिए। इसके बाद बात करते हैं HACKER की। HACKER क्या कहलाता है? HACKER आप समझते हैं तीन प्रकार के, यहां से भी क्वेश्चन होता है। HACKER तीन प्रकार के होते हैं, किसी तंत्र या प्रणाली की कार्य पद्धति को जानने के लिए उसमें छेड़छाड़ करने वाला व्यक्ति कहलाता है। हैकिंग के कारण अधिकृत उपयोगकर्ता नेटवर्क तथा संसाधनों का सही उपयोग नहीं कर पाते हैं, इसी को डिनाइल ऑफ सर्विस कहा जाता है। इसको ब्रैकेट में बंद कर लेना, यहीं से क्वेश्चन आपसे पूछ लिया गया था। तो हैकिंग के कारण अधिकृत उपयोगकर्ता नेटवर्क तथा संसाधनों का सही उपयोग नहीं कर पाते, इसे डीओएस यानी डिनाइल ऑफ सर्विस कहा जाता है, डिनाइल ऑफ सर्विस अटैक। कौन कौन से HACKER होते हैं? White hat hacker, blue hat hacker और black hat hacker. White hat hacker क्या कहलाता है? सॉफ्टवेयर तथा नेटवर्क की सुरक्षा कमियों को दूर करने के लिए उनका पता लगाने वाला। व्हाइट है, शुद्ध है, साफ है, सफेद। ब्लू सॉफ्टवेयर को उपयोगकर्ता के लिए जारी करने से पहले उसकी कमियों को अच्छे से देख लेता है। लेकिन ब्लैक हैट क्रैकर, HACKER और क्रैकर इसी को कहते हैं, किसी अवैध कार्य के लिए इस पद्धति का प्रयोग करने वाला।
और क्रैकर किसे कहते हैं? सामान्यतः HACKER तथा क्रैकर का प्रयोग एक ही संदर्भ में किया जाता है। HACKER का उद्देश्य कंप्यूटर तथा नेटवर्क प्रणाली में कमियों को उजागर करना, जबकि क्रैकर अपराध या आर्थिक लाभ की दृष्टि से ऐसा कार्य करता है। और यही हमने आपको बताया कि ब्लैक हैट HACKER क्या कहलाता है, आपका क्रैकर कहलाता है। इसके बाद बात करते हैं जो अगला टॉपिक आपका इंपॉर्टेंट टॉपिक होता है, एंटीवायरस। <coughs> देखिए मैंने करंट तक लेकर गया हूं। अभी जो जनरली आप पढ़ते हैं ब्लॉग, सोशल मीडिया साइट्स में कौन कौन सोशल मीडिया साइट तो मैं आपको कवर करा ही रहा हूं। आप ई कॉमर्स और ऐप वाला पोर्शन वीडियो जरूर देखें, सबसे इंपॉर्टेंट पोर्शन है वो आपके लिए, वहां से एक दो क्वेश्चन आपके जरूर उठेंगे। एंटीवायरस की बात करते हैं। एंटीवायरस क्या कहलाता है? सबसे पहले तो देखिए सिर्फ यह है कि जो वायरस को रोके, यानी आपकी जो भी गन, गलत वायरस मैसेज आ जाते हैं डॉट ई एक्स ई के द्वारा सबसे ज्यादा आते हैं, याद रखना सबसे ज्यादा वायरस डॉट ई एक्स ई फाइल से आते हैं, तो इनको रोकने के लिए अपन एंटीवायरस का उपयोग करते हैं। कौन कौन से होते हैं, कौन कौन से एंटीवायरस का उपयोग करते हैं? नॉर्टन है, जैसे नॉर्टन हो गया आपका, बिट डिफेंडर हो गया, मैक एक्सी हो गया, कैस्पर स्काई हो गया, एवीजी हो गया, अवास्ट हो गया और सिमेटेक हो गया। सर इंपॉर्टेंट है, इनको आप एक बार देख लीजिएगा। ईमेल का जनक किसको बोला जाता है? रे टॉमलिंसन को 1971 में। ईमेल, Internet पर ईमेल द्वारा संचय संदेश भेजने को क्या कहते हैं? संदेश जो भेजा जाता है वो एस एम टी पी यानी सिंपल मेल ट्रांसफर प्रोटोकॉल तथा प्राप्त करने के लिए पॉप यानी पोस्ट ऑफिस प्रोटोकॉल का यूज किया जाता है। सर हो सकता है कि आवाज थोड़ी सा आपको लगे, लेकिन मैंने एक ही सिटिंग में पूरा कंप्यूटर आपको कवर कराया है। तो बस सिर्फ आप लोगों से कहूंगा, अनुरोध करूंगा कि वीडियो को अधिक से अधिक शेयर कीजिए, जिससे मुझे भी थोड़ी सा प्रोत्साहन मिले और इसी तरह का संक्षिप्त कंटेंट आप तक पहुंचा सकूं। क्योंकि जब व्यूज नहीं आते तो थोड़ी सी तकलीफ होती है कि मैं इतनी मेहनत कर रहा हूं, सिर्फ दो चार लोग ही इसको देख पा रहे हैं। चलिए, ईमेल एड्रेस किसमें नाम लिखा होता है? जो जो क्वेश्चन आया मैंने एक फैक्ट आपको यहाँ कवर किया है। ईमेल एड्रेस किसमें लिखा होता है? यूजर नेम और डोमेन नेम में ये लिखा होता है। ब्लॉग की बात करते हैं। ब्लॉग जब भी आप लोग बनाते हैं तो पर्सनल ब्लॉगिंग का आरंभ जस्टिन हॉल ने उन्नीस सौ चौरानवे में किया था, अतः इसे पर्सनल ब्लॉगिंग का जनक भी कहते हैं। बिल्कुल याद रखिए पर्सनल ब्लॉगिंग। और डब्ल्यू डब्ल्यू पर सभी ब्लॉग्स के समूह को ब्लॉग स्फीयर कहते हैं। यह एक प्रकार की व्यक्तिगत ऑनलाइन डायरी कही जाती है। सोशल नेटवर्किंग साइट्स की अगर बात करें, कुछ आपको बताई दे रहे हैं, बाकी तो मैंने अलग से कवर करा ही रहा हूं। जे ए बॉर्नेस ने इस शब्द का सबसे ज्यादा प्रचलन किया था 1950 में सोशल नेटवर्किंग साइट्स का। फेसबुक आपको पता है मार्क जुकरबर्ग 2004, ट्विटर 2006 जैक डोर्सी, जैसा कि आपको पता है मैंने टेस्ट सीरीज में आपसे पूछा भी था। टिकटॉक, टेलीग्राम, Internet का एसएमएस किसे कहते हैं? ट्विटर को कहते हैं। याहू और जॉन हार्ली, स्टीव चेंस 2005 में। तो दोस्तों ये था आज का वीडियो जिसके माध्यम से पूरा कंप्यूटर मैंने कवर करा दिया गया है। लगभग एक सवा घंटे का वीडियो है, लेकिन वीडियो के अगर आपने देख लिया तो मैं दावा कर सकता हूं कि शायद ही आप कोई क्वेश्चन गलत करें। फिर अगर आप नहीं पढ़े तो बात अलग है, लेकिन मुझे नहीं लगता कि आप क्वेश्चन गलत कर पाएंगे। और इतने कम समय में इतना बेहतर कंप्यूटर पढ़ना पॉसिबल नहीं है, क्योंकि ये मेरी एक दिन की मेहनत नहीं है जो मैं आप लोगों को दे रहा हूं। तो इसलिए थोड़ी सा मैं आप लोगों से अनुरोध करूंगा कि वीडियो को अधिक से अधिक तक शेयर करें। और पीडीएफ के लिए, किसी प्रकार की पीडीएफ के लिए मैंने पेड ग्रुप में मैं इसकी पीडीएफ भी प्रोवाइड कराऊंगा। अगर आप सिर्फ पीडीएफ लेना चाहते हैं तो वो भी, उसके लिए भी आप मुझे फोन कर सकते हैं। और उसके साथ साथ अगर आप टेस्ट सीरीज लगाना चाहते हैं तो लिंक में नीचे दिए गए नंबर पर आप मुझे कॉल कर सकते हैं। Thank you for watching, have a good day.